Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि टाइप ऑफ डेफिनेशन में से आज तक कब कब क्वेश्चन आए हैं। ये देखिए, ये हमारा जून 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था और यहाँ पे हमने इंग्लिश और हिंदी दोनों में दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद दिसंबर 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था। और दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चन के बारे में हम पूरे डिटेल से पढ़ेंगे आगे वीडियो में। पहले हम देख लेते हैं कि कब कब क्वेश्चन आए हैं। फिर जून 2013 के अंदर क्वेश्चन आया है टाइप ऑफ डेफिनेशन में से, और फिर हमारा दिसंबर 2015 में क्वेश्चन आया है, और उसके बाद में अगस्त 2016 में इसमें से क्वेश्चन आया है।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
तो अब बात करते हैं दोस्तों डेफिनेशन क्या होती है और इसके कितने तरह के टाइप होते हैं। डेफिनेशन करने से पहले दोस्तों हमें ये पता होना चाहिए, ये जो दो टर्म है इनके बारे में हमें पता होना चाहिए। सबसे पहली टर्म है डेफिनेंडम। इसका मतलब है दोस्तों जिस टर्म को हमें डिफाइन करना हो उसे हम क्या कहते हैं, डेफिनेंडम कहते हैं। और जिस टर्म को डिफाइन करके बताया जाता है यानी कि ये क्या है, टर्म को डिफाइन करके बताना वो क्या कहलाता है दोस्तों, वो कहलाता है डेफिनेंस कहलाता है। तो ये जो मुख्य जो चीज़ें वो आपको पता होनी चाहिए। और उसके बाद है दोस्तों हमारा टाइप ऑफ डेफिनेशन। डेफिनेशन कितनी तरह की होती है logical reasoning के अंदर। सबसे पहली जो डेफिनेशन आती है दोस्तों वो है हमारे पास लॉजिकल डेफिनेशन आती है। और अगर हम हिंदी में बात करें तो इसका नाम होता है कोश विषयक या पद संबंधी परिभाषा भी कहा जाता है। और एक बात दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपको जैसे कि ugc Net या JRF qualify करना है तो आपको इंग्लिश और हिंदी में चीज़ें आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हिंदी के अंदर काफ़ी नाम ऐसे होते हैं जो हमें कंफ्यूज कर देते हैं, हमें पता नहीं चलता। इसलिए हमें इंग्लिश में भी पता होना चाहिए कि किस चीज़ को क्या कहते हैं। और चलिए अब हम देखते हैं कि क्या मतलब है लॉजिकल डेफिनेशन का। ऐसी परिभाषा जिसका मीनिंग डिक्शनरी में दिया हुआ हो, यानी कि ऐसी कोई भी डेफिनेशन जो डिक्शनरी में हो उसे हम क्या कहते हैं, लॉजिकल डेफिनेशन कहते हैं।
और इसके अंदर कुछ बातें होती है, ये हमें ध्यान रखनी ज़रूरी है कि यह या तो सही होगी या फिर गलत होगी, यानी कि डिक्शनरी के अंदर दिया हुआ होगा तो उसमें पूरा हम कह सकते हैं कि एक प्रूफ होगा, या तो वो सही होगी या फिर वो गलत होगी, उसके अंदर सही तरीके से डिफाइन किया हुआ होगा उसमें। और ये या तो सच होगी या फिर झूठ होगी, यानी कि इसके अंदर दोनों बातें होगी, या तो ये सही होगी या गलत होगी, या सच होगी या झूठ होगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें इसी तरीके से पूछा जाता है कि एक ऐसी डेफिनेशन जो या तो सही है या गलत है, उसे किस तरह की डेफिनेशन हम कहेंगे। और यहाँ पे आप इंग्लिश में भी इसमें पढ़ सकते हैं। और ये इसमें क्या होता है दोस्तों, एक और चीज़, यह अस्पष्टता को ख़त्म करने के उद्देश्य को भी पूरा करता है। यानी कि इससे क्या होता है दोस्तों, ये इससे हमारा जो कन्फ्यूज़न होता है वो दूर हो जाता है। हम डिक्शनरी में देख लेते हैं भाई इस चीज़ का क्या मीनिंग है, उससे हमें मोटा मोटा पता चल जा चल जाता है कि किसका क्या मतलब, यानी कि काफ़ी हद तक हमारा जो कन्फ्यूज़न है वो दूर हो सकता है। अब जैसे कि हमारे यहाँ पे ये दिया है, पुस्तक है, पेन है, चेयर है, और भी काफ़ी तरह की चीज़ें हैं जो डिक्शनरी में दी हुई होती है। अब ये देखिए दोस्तों, लॉजिकल डेफिनेशन में से एक क्वेश्चन पहले आया है, ये क्वेश्चन देखते हैं। जब परिभाषा का उद्देश्य उपयोग को स्पष्ट करना या अस्पष्टता अथवा संशय दूर करना हो तो ऐसी परिभाषा कहलाती है। अब देखिए दोस्तों, अभी यही बात हमने की थी ना कि ऐसी डेफिनेशन जिसके अंदर अस्पष्टता खत्म होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, लॉजिकल डेफिनेशन कहते हैं। और यही बात इन्होंने इस क्वेश्चन के अंदर पूछी हुई है। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो होगा हमारा शाब्दिक परिभाषा, यानी कि लॉजिकल डेफिनेशन। यहाँ पे आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे इसका आंसर जो होगा वो लॉजिकल डेफिनेशन होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है हमारी स्टिपुलेटिव डेफिनेशन। अब देखिए ये डेफिनेशन क्या होती है, सबसे पहले हमें इसको हम हिंदी में भी देख लेते हैं। हिंदी में है इसका मतलब स्वनिर्दिष्ट, यानी कि ऐसी परिभाषा जो हम खुद बनाते अपनी तरफ से ईजाद करते हैं, उसे हम कहते हैं स्टिपुलेटिव डेफिनेशन या स्वनिर्दिष्ट परिभाषा कहते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, यानी किसी टर्म को अपनी ओर से कोई नई परिभाषा देना जिसका अर्थ डिक्शनरी में ना दिया हो, यानी कि ऐसी परिभाषा या ऐसी टर्म जो हमें डिक्शनरी में ना मिले और उसे हम अपने आप खुद खुद बनाएं। जैसे कि आजकल आपने काफ़ी चीज़ देखी होगी, जैसे गुड मॉर्निंग के लिए हम जी एम लिख देते हैं व्हाट्सअप के अंदर, तो उसका जी एम का अगर देखोगे तो डिक्शनरी में कोई खास मतलब नहीं है, लेकिन हम अपनी तरफ से ये चीज़ बना देते हैं। और भी है जैसे सेल्फी हो गया, इमोजी हो गया, और जैसे चैट के अंदर F R N D friend लिख देते हैं, गुड नाइट लिख देते हैं, प्लीज़ ई टी सी, इस तरीके से काफ़ी तरह की चीज़ें हैं, टर्म है जो हम अपनी तरह से यूज़ करते हैं। तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसे कहते हैं हम स्टिपुलेटिव डेफिनेशन या स्वनिर्दिष्ट परिभाषा कहते हैं।
यानी कि ऐसी परिभाषा दोस्तों जिसका डिक्शनरी में कोई अस्तित्व नहीं है या नहीं था। और इसके अंदर जो ख़ास बात है दोस्तों वो याद रखने वाली ये है, इस तरह की परिभाषा को अस्वीकार किया जा सकता है, यह रिजेक्ट हो सकती है, लेकिन इसे सत्य या असत्य साबित नहीं कर सकते क्योंकि इसका अस्तित्व डिक्शनरी में नहीं दिया हुआ होता। तो इसमें जो खास बात याद रखनी है वो ये है दोस्तों, इसे या तो इसे अस्वीकार किया जा सकता है, यानी कि इसे रिजेक्ट किया जा सकता है। अब देखिए जैसे हमने कहा कि F R N D friend, तो इसे हम रिजेक्ट कर सकते हैं। भाई एफ आर एन डी का मतलब थोड़ी ना होता है फ्रेंड, ये तो आपने ऐसे ही बनाई है, तो इसे क्या है कि रिजेक्ट किया जा सकता है और इसे हम सत्य या असत्य साबित नहीं कर सकते, हम इसे प्रूफ नहीं कर सकते कर सकते कि एफ आर एन डी है जो फ्रेंड वो फ्रेंड ही मतलब होता है या नहीं होता, क्योंकि इसका जो इसका जो प्रूफ है दोस्तों वो हमें डिक्शनरी के अंदर नहीं है। अब देखिए किसी भी चीज़ को सत्य या असत्य साबित करने के लिए हमारे पास दूसरा अल्टरनेटिव प्रूफ होना चाहिए। तो जो हमारी ये जो होती है दोस्तों हमारी स्टिपुलेटिव डेफिनेशन, इसके अंदर हम इसको ना ही तो सत्य और ना ही असत्य साबित कर सकते। अब देखिए दोस्तों इसमें से जो क्वेश्चन आया है, एक स्वनिर्मित परिभाषा होती है, सदैव सत्य, सदैव असत्य, कभी सत्य कभी असत्य। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो है डी, न सत्य और न ही असत्य, और यही बात हमने इसके अंदर पढ़ी थी। तो दोस्तों इस तरीके से इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ पे आप इंग्लिश हिंदी में पढ़ सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं ना दोस्तों, ये वही क्वेश्चन है जो हमने सबसे पहले आपको बताए थे, जैसे दिसंबर 2013 में आ लिए, जैसे दिसंबर 2015 में आ लिए, यानी कि रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों ये। और आगे हम देखते हैं दोस्तों, आगे है हमारे पास एक और इसमें से क्वेश्चन आया है, अर्थपूर्ण परिभाषा जिसे सोच समझकर कुछ प्रतीकों के लिए निर्दिष्ट किया जाता वह कहलाता है, इसे क्या कहेंगे? स्वनिर्मित परिभाषा, यानी कि ऐसी परिभाषा जिसे कुछ सोच समझकर कुछ प्रतीकों के लिए हम डिफाइन करते तो उसे हम क्या उसे हम क्या कहते हैं? स्वनिर्मित परिभाषा कहते हैं। अभी जैसे वो था ना गुड नाइट के लिए जी डी लिख देते हैं गुड नाइट, तो ये हमने अपनी अपनी सहूलियत के लिए ये बनाया है। और आगे दोस्तों हमारे पास आगे है प्रीसाइजिंग डेफिनेशन। अब देखिए ये डेफिनेशन क्या होती है, इसके अंदर हम देखते हैं। इस तरह की परिभाषा का उद्देश्य किसी शब्द को अच्छे से परिभाषित करना होता है, क्योंकि एक शब्द का अलग-अलग जगह अलग-अलग अर्थ हो सकता है। जैसे कोई सरकार किसी व्यक्ति को गरीब कहने के लिए उसको आर्थिक मापदंड से परिभाषित करती है। अब देखिए ये जो हमारी प्रीसाइजिंग डेफिनेशन होती है इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसमें किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से डिफाइन किया जाता है। अब देखिए दोस्तों काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिनका अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग मतलब निकल निकलता है। अब देखिए जैसे हम नॉर्मल भाषा में कह देते हैं भाई मैं तो यार बहुत गरीब हूँ, और अमीर आदमी है वो भी नॉर्मली कह देता कि मैं यार बहुत गरीब हूँ, लेकिन जो सरकार है, सरकार अपने मापदंड के अनुसार डिसाइड करेगी कि कौन गरीब है और कौन अमीर है। तो इस तरह की जो परिभाषा होती है उसे हम कहते हैं प्रीसाइजिंग डेफिनेशन कहते हैं।
आगे दोस्तों हमारे पास परसुएसिव डेफिनेशन। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, विश्वासोत्पादक या प्रेरक, यानी कि ऐसी कोई परिभाषा जिसको हम अपनी भावना में बहकर बनाते हैं, यानी कि जिसको हम अपनी तरफ से एक अलग ही रूप दे देते हैं, ऐसी परिभाषा को परसुएसिव डेफिनेशन कहते हैं या फिर विश्वासोत्पादक परिभाषा कहते हैं। देखिए इसके अंदर हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, जैसे अमिताभ बच्चन एक कलाकार है लेकिन लोग उन्हें बॉलीवुड का शहंशाह कहकर बुलाते हैं। अब देखिए जो अमिताभ बच्चन है वो रियल मायने में क्या है, एक कलाकार है, लेकिन लोग क्या कहेंगे कि वो कलाकार नहीं है, वो तो बॉलीवुड के शहंशाह है, बॉलीवुड के बहुत बड़े बाप है, या कुछ भी उसे हम कह सकते हैं। और इसी तरीके से जैसे सचिन तेंदुलकर एक क्रिकेटर है, रियल मायने में सचिन तेंदुलकर एक क्रिकेटर है, लेकिन लोग भावना में बहकर क्या कहेंगे, सचिन तेंदुलकर एक क्रिकेटर नहीं है, वह क्रिकेटर के भगवान है। यानी यानी कि दोस्तों किसी भी चीज़ को जब हम बढ़ा चढ़ाकर कहते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रीशिएसिव डेफिनेशन कहते हैं। और इसमें से एक क्वेश्चन आया दोस्तों, ये देखिए ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित परिभाषा की प्रकृति निर्धारित कीजिए। भ्रूण हत्या का अर्थ निर्दोष लोगों की निर्मम हत्या है। अब देखिए अगर हम भ्रूण हत्या का डिक्शनरी के अंदर मीनिंग देखें तो उसके अंदर क्या होगा कि जो पेट के अंदर बच्चा मार दिया जाता है उसे हम भ्रूण हत्या कहते हैं, कोख के अंदर जो बच्चा मारा जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि हमने भावना में बहकर ये डेफिनेशन बना दी, यानी कि निर्मम लोगों की हत्या। अब देखिए निर्मम लोगों की, अब सभी जो बच्चा है वो तो काफ़ी छोटा, उसने तो जन्म ही नहीं लिया, तो वो अभी लोग यानी कि बड़ा आदमी तो नहीं बनाना। तो ये जो डेफिनेशन है दोस्तों ये हमने अपनी तरफ से बनाई है भावना में बहकर, तो इसे हम क्या कहेंगे दोस्तों, विश्वासोत्पादक डेफिनेशन कहेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से डेफिनेशन कर सकते हैं और इनमें से कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको किसी भी तरह से कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है। और आगे दोस्तों हमारे पास थ्योरेटिकल डेफिनेशन। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, इस तरह की परिभाषा में हम किसी भी वस्तु चीज़ को वैज्ञानिक तरीके से परिभाषित करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए हमारे पास कई चीज़ें हो सकती है जिनको हम नॉर्मल परिभाषा में कुछ कहें, वैज्ञानिक तरीके से कुछ कहेंगे और सामाजिक तरीके से उसको हम कुछ और कहेंगे। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, जैसे जल को हम सामान्य भाषा में पानी कहते हैं, लेकिन वैज्ञानिक रूप से उसको हम एच टू ओ कहेंगे दोस्तों। तो इस तरीके से यानी कि ऐसी कोई भी परिभाषा जिसको हम साइंटिफिक रूप से डिफाइन करें तो उसे हम क्या कहेंगे, थ्योरेटिकल डेफिनेशन उसे कहा जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये सभी डेफिनेशन है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी टाइप ऑफ डेफिनेशन। मैं आशा करता हूँ आपको सभी डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। और दोस्तों अगर किसी भी दोस्त का कोई सवाल जवाब है तो वह आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए। और अगर आपको हमारी वीडियो रियल में अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं logical reasoning के अंदर स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशंस के बारे में। दोस्तों यहाँ से काफ़ी तरह के क्वेश्चन आते हैं जो हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये जो टॉपिक है काफ़ी दोस्तों को काफ़ी मुश्किल लगता है, लेकिन दोस्तों अगर हम ध्यान से करें तो ये बहुत ही आसान है, इसे हम बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में आपको बिल्कुल आसानी से और बहुत ही अच्छे तरीके से बताऊँगा कि किस तरह से इसमें से क्वेश्चन आते हैं और किस तरह से हम बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना ताकि ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशंस के बारे में। दोस्तों सबसे पहले हमें स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन के अंदर चार डेफिनेशन के बारे में पता होना चाहिए, तभी हम आगे समझ पाएंगे। देखिए सबसे पहली जो डेफिनेशन आती है हमारे पास यूनिवर्सल पॉजिटिव की आती है। यूनिवर्सल पॉजिटिव के अंदर क्या होता है दोस्तों, जो हमारे पास जो भी चीज़ होती है उन्हें हम सार उन सभी की सभी चीज़ों को हम पॉजिटिव तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑल बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, यानी कि हमने मान लिया कि सारी की सारी बॉल जो होती है स्ट्रॉन्ग होती है। अगली जो आती है दोस्तों वो आती है हमारे पास यूनिवर्सल नेगेटिव। यूनिवर्सल नेगेटिव के अंदर क्या होता है कि ये इसके अंदर सभी की सभी चीज़ों को हम नेगेटिव मान लेते हैं, जैसे कि नो बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, यानी कि कोई भी बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है। आगे आता है दोस्तों universal sorry particular positive. Particular positive के अंदर क्या होता है दोस्तों, हम कुछ चीज़ों को पॉजिटिव तरीके से मानते हैं, जैसे कि सम बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, ठीक है। और आगे आता है दोस्तों हमारे पास पर्टिकुलर नेगेटिव। पर्टिकुलर नेगेटिव के अंदर क्या होता है दोस्तों, कुछ चीज़ों को हम वीक यानी कि नेगेटिव तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि some balls are not strong. तो दोस्तों यहाँ से आप अच्छे से समझ गए होंगे कि यूनिवर्सल पॉजिटिव क्या होता है, यूनिवर्सल नेगेटिव क्या होता है, पर्टिकुलर पॉजिटिव और पर्टिकुलर नेगेटिव क्या होता है। दोस्तों ये हमारे लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसी के बेस पे हमारे आगे क्वेश्चन आने वाले हैं। तो चलिए हम आगे देखते हैं कि इस बेस पे किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं और किस तरह से ये हमें टॉपिक करना है। दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले आता है कंट्राडिक्टरीज। कंट्राडिक्टरीज के अंदर क्या होता है दोस्तों ये हम देखते हैं। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, अगर हिंदी में हम लेके चले तो इसके अंदर होता है एक दूसरे के विरोधी, विरोधाभास होता है इनके अंदर। देखिए विरोधाभास किन किन चीज़ों के अंदर होता है, एक तो ये होता है हमारा, जैसे कि यहाँ पे एरो दिखाई गई है कि यूनिवर्सल पॉजिटिव और पर्टिकुलर नेगेटिव के अंदर ये हम देखते हैं कि किस तरह से एक दूसरे के विपरीत होते हैं। ये देखिए इसमें हमने पूरा का पूरा एग्जाम्पल दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए एक ये लड़का है, ये कह रहा कि ऑल बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, ये कह रहा कि सारी की सारी बॉल होती है वो स्ट्रॉन्ग होती है। और ये लड़की है ये कह रही है कि some balls are not strong, यानी कि ये एक दूसरे का विरोध कर रहे हैं। यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं इन दोनों की दोनों की जो बात है वो हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते, या तो ये सही होगा और या फिर ये सही होगा। तो इनके अंदर हम क्या है कि ये विरोध कर रहे हैं, ये हमें लड़ाई करवा रहे हैं कि ये कह रहा है कि मैं मैं सही हूँ और ये कह रहा है कि मैं सही हूँ। तो इन दोनों के अंदर क्या होता है दोस्तों, विरोधाभास होता है, एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट होती है ये चीज़ें।
ठीक है, और इसी तरह से हम इसके अंदर देखते हैं ई और आई के अंदर। ई क्या होता है? ई हमने बताया था कि यूनिवर्सल नेगेटिव होता है। इसके अंदर ये लड़का कह रहा है, ब्लैक लड़का ये कह रहा है कि नो बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, कोई भी बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं होती। जबकि ये जो औरत है ये कह रही है कि सम बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, ये कह रही है कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग होती है। तो यहाँ भी हम देख सकते हैं दोस्तों ये दोनों एक दूसरे की बातों का विरोध कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से ये हमें समझना है। और इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, कंट्राडिक्टरीज के अंदर ये होता है कि एक सही है तो दूसरा गलत होगा। ये हमने देख लिया दोस्तों कि अगर ए सही है तो ओ जो है वो गलत होगा, अगर ई सही है तो आई गलत होगा। तो इस तरह से ये होता है। अगला क्या है, अगर एक गलत है, एक गलत है तो दूसरा सही है, ये दोनों, ये वही बात आ गई, एक सही है तो दूसरा गलत है, और दोनों एक साथ सही या गलत नहीं हो सकते। ये बात भी सही है दोस्तों कि दोनों एक साथ या ना ही तो वो सही हो सकते और ना ही गलत हो सकते। दोस्तों आप इस ये जो पिक्चर मैंने दी है यहाँ पे, इसको अच्छे से देखना और ये जो बातें हैं यहाँ पे ये लिखी हुई है इनको पढ़ना, आप बिल्कुल आसानी से आपको ये समझ में आ जाएगा। अगर आपको ये पीडीएफ लेनी है, ये जो मैंने दिखा रखी है वीडियो में, तो ये ले सकते हैं। इसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और, और देखते हैं दोस्तों और इसके अंदर क्या मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। इसके अंदर यदि एक अनडिटरमाइन है, यानी कि कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है एक का, तो दूसरी भी अनडिटरमाइन होगी। यानी कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, हमें नहीं पता कि सभी की सभी बॉल स्ट्रॉन्ग है या अनस्ट्रॉन्ग है, किस तरह से हमें नहीं पता, तो हम ओ का आंसर नहीं निकाल सकते। इसी तरह से अगर हमें ई नहीं पता है तो हम आई का आंसर भी नहीं निकाल सकते। तो इस तरह से दोस्तों अगर एक अनडिटरमाइन होगी तो दूसरी भी अनडिटरमाइन ही होगी। तो दोस्तों यहाँ से आप समझ सकते हैं। और इस पे किस तरह के क्वेश्चन बने हैं वो भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा, तो पहले हम इनको समझ लेते हैं। अगला आता है दोस्तों, अब आगे हमारे पास आता है दोस्तों सब अल्टर्न। सब अल्टर्न के अंदर क्या होता है ये हम देखते हैं। देखिए इसके अंदर क्या होता है, नंबर वन पॉइंट, ए सही है तो आई सही होगी, लेकिन आई सही है तो जरूरी नहीं कि ए सही होगी। ये देखिए हम इसे समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है। ये देखिए ये हम बा-, बात मान के चलते हैं कि ऑल बॉल आर स्ट्रॉन्ग, ये बात हमने मान ली भाई ये बात ट्रू है। तो इ-, अगर ये बात ट्रू है तो इसका जो अपोजिट दूसरी क्या चीज होगी, सम बॉल आर स्ट्रॉन्ग, ये बात भी सही होगी, यानी कि ये भी सही होगी और ये भी सही होगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि अगर ए, ए सही है, यानी कि देखिए ए सही है तो क्या होगा, आई भी सही होगी, यानी कि सभी के सभी बॉल स्ट्रॉन्ग है तो उसमें से कुछ बॉल भी स्ट्रॉन्ग होगी ही होगी। ये तो दोस्तों बिल्कुल कॉमन अंडरस्टैंडिंग की बात है, बिल्कुल आसानी से हम समझ सकते हैं। और आगे हम देखते हैं आगे क्या है। और इसी तरह से दोस्तों इसके अंदर ई और ओ के अंदर आता है, इसके अंदर रिलेशन ये देखते हैं। ये दोस्तों ये गलत लिखा हुआ, ये नहीं है। ये देखिए इसके अंदर क्या होता है, E no balls are strong, यानी कि कोई भी बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है। ये इसने कह दिया कि कोई बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो इसका जो ओ है ये आ सकता है दोस्तों कि some ball are not strong, ये हम कह सकते हैं कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं। और इसके अंदर देखते हैं कि और क्या है, ई सही है तो ओ के सही होने का संदेह है, लेकिन ओ सही है तो जरूरी नहीं कि ई सही होगा। अब देखिए दोस्तों एक बात तो हमने समझ ली कि ई सही है तो ओ सही हो सकता है, ठीक है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि सही हो ही हो। अब देखिए इसके अंदर आपको थोड़ा सा समझने की आवश्यकता है। सबसे पहले हम होने वाली संभावना देखते हैं कि किस तरह से हो सकता है। देखिए नो बॉल्स आर स्ट्रॉन्ग, कोई भी बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है, ये हम कह सकते हैं। लेकिन दूसरा इसका मतलब क्या निकल रहा है दोस्तों कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग है। अगर कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग है तो क्या हुआ, जो ई है वो गलत हो गया। तो यहाँ से हमारा क्या निकल के आ रहा है, आप इसे समझने की कोशिश कीजिए। ई सही है तो ओ के सही होने का संदेह है, ठीक है, यहाँ पे हमें ये बात समझनी पड़ेगी, इसके होने का संदेह है, ओ सही होगी इसका संदेह है, हम पूरे डेफिनेट रूप से नहीं कह सकते कि ये सही होगा ही होगा, लेकिन इसके अंदर हम बिल्कुल सही तरीके से कह सकते थे कि ये अगर ऑल बॉल आर स्ट्रोंग है तो सम बॉल आर स्ट्रोंग होगी। और और देखते हैं दोस्तों, और इसके अंदर क्या होता है, ये तो हो गया हमारा ट्रूथ डाउनवर्ड हो गया। ये देखिए ट्रूथ डाउनवर्ड और फॉल्स अपवर्ड की भी बात करते हैं, इसके अंदर क्या होता है। अब ये देखिए इसके अंदर ये देखिए, अगर ये कह देता कि सम बॉल आर स्ट्रोंग, ये बात इसकी गलत निकल जाती है, सम बॉल्स आर स्ट्रोंग ये बात गलत निकल जाती है, तो इसका मतलब क्या होगा, ये जो ऊपर वाली बात है ये भी बिल्कुल सही होगी, यानी कि सारी की सारी बॉल भी स्ट्रोंग नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा समझने की जरूरत है दोस्तों कि अगर ये बात गलत निकल जाती है सम बॉल आर स्ट्रोंग, इसका मतलब क्या हुआ कि सम बॉल आर स्ट्रोंग ये गलत है, ये मान के चलते हैं, तो इसका जो अपोजिट क्या होगा कि और सभी के सभी बॉल है वो भी स्ट्रोंग नहीं होगी। दोस्तों यहाँ पे ये थोड़ा सा ये जो टॉपिक है थोड़ा पेचीदा टॉपिक है, ये आपके समझ में शायद ना आ सके, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश करोगे तो ये आपके बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों ये जो पिक्चर मैंने दी है यहाँ पे, इसे आप देखने की कोशिश करना, यहाँ पे आप वीडियो रोक सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये जो पिक्चर है ये भी आप देख सकते हैं, ये पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब हम आगे बात करते हैं दोस्तों नंबर थ्री पे कंट्रेरीज। कंट्रेरीज इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, और इसे हम कंट्रेरी भी कहते हैं। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसमें हम देखते हैं कि इसके अंदर होता है ए और ई का रिलेशन हम देखते हैं, all ball are strong, no balls are strong, इन दोनों का रिलेशन देखते हैं क्या होता है। दोनों एक साथ सही नहीं हो सकती, लेकिन दोनों के कुछ टाइम के लिए गलत होने की संभावना हो सकती है। देखिए इसे हम किस तरह से समझेंगे कि एक जो लड़का है वो कह रहा कि ऑल बॉल आर स्ट्रोंग, दूसरा लड़का कह रहा कि नो बॉल आर स्ट्रोंग. दोस्तों ये तो बिल्कुल ही अपोजिट बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा कि हम यहाँ पे अगर आंसर निकालने की कोशिश करें तो क्या होगा रिजल्ट, या तो ये बंदा सही होगा और या फिर ये बंदा सही होगा, लेकिन दोनों के दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते। ये ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं भाई, या तो ऊपर वाला बंदा सही होगा और नीचे वाला गलत होगा, ठीक है, या फिर ऊपर वाला गलत होगा और नीचे वाला सही होगा, ठीक है, ये बात आप समझ रहे हैं, लेकिन दोनों के दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते।
यानी कि एक बंदा कह रहा है कि सारी की सारी बॉल स्ट्रॉन्ग है, दूसरा बंदा कह रहा है कि कोई भी बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो दोनों की दोनों जो बात है वो हम मान नहीं सकते। इनमें से एक की बात हमें माननी पड़ेगी और एक की बात है वो हमें रिजेक्ट करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ से आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और इसके कहने का मतलब क्या है। तो यहाँ से भी आप ये पढ़ सकते हैं कि तीनों के तीनों जो बातें इसने जो ये लिखी है, ये तीनों के तीनों पॉइंट यहाँ पे लिखे हुए हैं, यही मैंने तीनों के तीनों पॉइंट यहाँ पे आपको समझा दिए। आप समझने की कोशिश करना, अगर ना समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए हमें बताना, हम दोबारा से समझाने की कोशिश करेंगे। अब आगे आता है दोस्तों हमारे पास नंबर फोर पे सब कंट्रेरीज। सब कंट्रेरीज के अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर हम रिलेशन लेते हैं आई और ओ का। या आई किसे कहते हैं सम बॉल आर स्ट्रॉन्ग, और ओ किसे कहते हैं some ball are not strong, यानी कि पर्टिकुलर पॉजिटिव और पर्टिकुलर नेगेटिव। देखिए इसके अंदर हम देखते हैं कि क्या संभावना होती है, क्या होता है इसके अंदर। इसके अंदर सबसे पहला जो पॉइंट आता है इसके अंदर कहा है आई और ओ दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकते लेकिन सही हो सकते हैं। देखिए इसका क्या मतलब है कि एक जो लड़की है ये कह रही है कि सम बॉल आर स्ट्रॉन्ग, दूसरी कह रही है कि some ball are not strong, ठीक है। तो ये दोनों की दोनों बात एक साथ सही हो सकती है। अब देखिए इसने कह दिया, मान के चलते हैं कि सम बॉल आर स्ट्रॉन्ग, इसने कह दिया कि कुछ बॉल होती है वो स्ट्रॉन्ग होती है, तो दूसरा इसका आंसर क्या निकल गया कि कुछ बॉल है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होती। इसका ऑटोमेटिक आंसर निकल रहा है और बात भी बिल्कुल सही बैठ रही है कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग होती है, कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं होती। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये दोनों की दोनों एक साथ सही हो सकती है लेकिन दोनों की दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकती। यहाँ से आप इस बात को समझने की कोशिश करना, आपको ये बात बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो दोस्तों ये चार तरह की बातें होती हैं स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशंस के बारे में। और अब हम क्वेश्चन करके देखते हैं कि क्वेश्चन में किस तरह से पूछा जाता है। अब देखिए दोस्तों ये हमारे पास क्वेश्चन है, ये पता नहीं कब आया था, पेपर में देखना पड़ेगा। ये देखिए इसके अंदर क्या कहा है कि दो अभिकथनों के उद्देश्य और विधेयक की शब्दावली यदि ऐसी है कि एक की शब्दावली दूसरे का निषेध करती है, यानी कि वो क्या करती है, विरोध करती है, एक दूसरे का विरोध करती है, तो उन, उन दोनों के बीच का संबंध क्या कहलाएगा। ठीक है, यहाँ पे हम इंग्लिश में पढ़ते हैं, if two preposition having the same subject and predicate term are such that one is denial of the other, यानी कि एक जो डेफिनेशन है दूसरे का विरोधाभास कर रही है, तो वहां पे क्या होगा, अभी हमने पढ़ा था दोस्तों, वहां पे क्या होगा, कंट्राडिक्टरीज होगा। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं, मैं आपको एक बार ये दिखा देता हूँ। ये देखिए कि हमने कंट्राडिक्टरीज का किया था, सबसे पहला किया था कि ए अगर सही है तो जो ओ होगा वो गलत होगा, यानी कि ये एक दूसरे का विरोध करते हैं। तो दोस्तों यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। और आगे हम क्वेश्चन देखते हैं कि आगे किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, इसके अंदर क्या है, यदि दो प्रतिगतियां में से दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकती परंतु दोनों एक साथ सही हो सकती है, तो उन दोनों के बीच का संबंध क्या है। दोस्तों अभी हमने किया था जस्ट थोड़ी देर पहले आई और ओ के बीच में संबंध। ये क्या कह रहा है कि दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकती। ये देखिए कि दो डेफिनेशन है वो एक साथ गलत नहीं हो सकती लेकिन सही हो सकती है। तो वो वहां पे क्या होगा, ये हमने किया था आई और ओ का जो रिलेशन किया था, यानी कि सम वॉल आर स्ट्रॉन्ग हो सकती है और some wall are not strong हो सकती है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा सब कंट्रेरी, यहाँ पे इसका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या है, आगे किस तरह का क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस कथन के विप, इस कथन के विपरीत है? कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते। ठीक है, अब देखिए दोस्तों इसने कहा है कि कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते, तो हम सबसे पहले हमें थोड़ा सा ग्राफ ड्रॉ करना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा कि ये ए है, ई है, आई है या फिर ओ है। तो हम देखते हैं इसके अंदर क्या है। ये देखिए ये है कि कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते तो किसी हम क्या कहते हैं हम, ओ होता है वो, some balls are not strong, particularly negative, particular negative होता है। तो पर्टिकुलर नेगेटिव का जो अपोजिट होता है वो क्या होता है दोस्तों, ऑल बॉल आर स्ट्रोंग. तो इसका यहाँ पे क्या निकल के आएगा दोस्तों, यहाँ पे अगर हम आंसर देखें तो सभी व्यक्ति ईमानदार होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते तो ये क्या हो गया हमारा, ओ हो गया, पर्टिकुलर नेगेटिव हो गया। और पर्टिकुलर नेगेटिव का अपोजिट क्या होता है कि सभी व्यक्ति ईमानदार होते हैं, यानी कि यूनिवर्सल पॉजिटिव होता है यहाँ से। तो दोस्तों यहाँ पे आप इसके इसे समझने की कोशिश कीजिए, आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। और आगे हम देखते हैं आगे किस तरह का क्वेश्चन है। ये देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक दूसरे के विरोधी है, सही कूट चयन कीजिए और जो सही उत्तर का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, ये भी वही है, कंट्राडिक्टरीज के अंदर से क्वेश्चन है कि जो एक दूसरे का विरोध करते हैं। सबसे पहले हमें देखना है कि एक दूसरे का विरोध कौन कौन से करते हैं। हमने अभी पढ़ा था ए और ओ विरोध करते हैं और ई और आई विरोध करते हैं एक दूसरे का, ठीक है। ये यहाँ पे आप देख सकते, देख भी सकते हैं, ये हमने ग्राफ बनाया हुआ है एक दूसरे का जो विरोध करते हैं। अब इसके अंदर देखते हैं कि ए और ओ कौन से हैं और ई और आई कौन से हैं। अब देखते हैं इसके अंदर, जैसे इस, इसने आंसर दिया ए और सी, ए और सी देखते हैं कि सभी व्यक्ति, सभी कवि दार्शनिक होते हैं। ये क्या हो गया दोस्तों हमारा ए हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं सी, कुछ व्यक्ति, कुछ कवि दार्शनिक नहीं होते, कुछ कवि दार्शनिक नहीं होते, ये क्या हो गया दोस्तों हमारा ओ हो गया, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ग्राफ के अंदर क्या होता है, जो एक दूसरे के विरोधी होते हैं, ए और जो ओ है वो एक दूसरे के विरोधी होते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर आएगा दोस्तों वो आ जाएगा ए और सी का, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका आंसर आ जाएगा।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक Old Year question paper देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
दोस्तों आपने इस तरह के क्वेश्चन बहुत से देखे होंगे जिनमें ये लिखा हुआ होता है कि कुछ व्यक्ति ईमानदार है, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन हमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस तरह के क्वेश्चन 10 सेकंड में हम किस तरह से कर सकते हैं। मैं आपको लाइव सॉल्व करके दिखाऊंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना। दोस्तों क्वेश्चन करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और एक बार फिर से बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले आता है दोस्तों हमारे पास यूनिवर्सल पॉजिटिव। यूनिवर्सल पॉजिटिव क्या होता है दोस्तों? ऑल बॉल आर स्ट्रॉन्ग, यानी कि जिसके अंदर सभी चीज़ें सत्य मानी जाती है उसे हम क्या कहते हैं? यूनिवर्सल पॉजिटिव कहते हैं और इसे ए से डिनोट करते हैं। फिर आता है दोस्तों हमारे पास यूनिवर्सल नेगेटिव। यूनिवर्सल नेगेटिव के अंदर क्या होता है कि सारी की सारी जो चीज़ें उनको हम गलत मान के चलते हैं, झूठ मान के चलते हैं, यानी कि नेगेटिव तरीके से लेके चलते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? यूनिवर्सल नेगेटिव कहते हैं और उसे डिनोट करते हैं ई से। और उसके बाद आता है दोस्तों हमारे पास पर्टिकुलर पॉजिटिव। अब देखिए पर्टिकुलर पॉजिटिव के अंदर क्या होता है कि कुछ जो सामान होता है, कुछ कुछ चीज़ें होती हैं वो सही होती है और कुछ गलत होती है। तो इसके अंदर क्या होता है, पर्टिकुलर पॉजिटिव के अंदर कुछ चीज़ों को हम सही मानते हैं और पर्टिकुलर नेगेटिव के अंदर कुछ चीज़ों को हम गलत मानते हैं। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि some wall are not strong, यानी कि पर्टिकुलर नेगेटिव के अंदर कुछ को गलत और पर्टिकुलर पॉजिटिव के अंदर कुछ को सही मानते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान से रखना, याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन्हीं की बेस पे अपना पूरा का पूरा क्वेश्चन होगा। तो चलिए दोस्तों अब, अब हम आगे देखते हैं। और उसके बाद में दोस्तों एक और जो कॉन्सेप्ट है जो हमें याद रखना है, चार स्टेप है इसके अंदर, वो याद रखने ज़रूरी है। अब देखिए सबसे पहले आते हैं हमारे पास कंट्राडिक्टरीज। कंट्राडिक्टरी किसे कहते हैं दोस्तों? जो एक दूसरे के विरोधाभासी हो। यहाँ पे हमने कलर दे रखा है, ये कलर देख सकते हैं, और यहाँ पे ये एरो दे रखी है कलर वाली, ये हमें देखना है। देखिए कंट्राडिक्टरी, देखिए कंट्राडिक्टरीज के अंदर क्या होता है, जैसे मैंने ऑल बॉल आर स्ट्रॉन्ग, तो ये किसके विरोधाभासी होगी? Some ball are not strong, यानी कि एक बंदा है वो कह रहा कि सारी की सारी बॉल है वो स्ट्रॉन्ग है और दूसरा बंदा कह रहा है कि कुछ बॉल स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो उन दोनों की जो बातें वो दोस्तों एक दूसरे के विपरीत है, एक दूसरे का विरोध कर रही है। उसके बाद है दोस्तों हमारे पास सब अल्टर्न। सब अल्टर्न के अंदर क्या होता है दोस्तों, एक चीज़ सही है तो दूसरी चीज़ भी सही होगी। अब देखिए इसके अंदर ऑल बॉल आर स्ट्रॉन्ग, यानी कि सभी बॉल हमारी स्ट्रॉन्ग है, तो इससे क्या अर्थ निकलता है कि कुछ बॉल है हमारी वो भी स्ट्रॉन्ग होगी।
सबसे पहले क्वेश्चन पे चलते हैं और उसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम अपना सबसे पहला क्वेश्चन करके देखते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से आएगा। देखिए, इसमें इन्होंने कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस कथन के विपरीत है, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते। तो दोस्तों, इस तरह के क्वेश्चन करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो कथन दिया है उसकी प्रकृति यानी कि उसकी नेचर किस तरह की है, वो यूनिवर्सल पॉजिटिव है, यूनिवर्सल नेगेटिव है, या फिर पर्टिकुलर पॉजिटिव है, पर्टिकुलर नेगेटिव है। अब देखिए, इसमें कहा है कि कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते, तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये पर्टिकुलर नेगेटिव है। जैसे मैंने आपको बताया था कि ए है जो हमारा यूनिवर्सल पॉजिटिव है, ई है वो हमारा यूनिवर्सल नेगेटिव है, आई जो है हमारा वो पर्टिकुलर पॉजिटिव और ओ जो है हमारा वो पर्टिकुलर नेगेटिव है। तो इसके अंदर कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते तो वो ओ हो जाएगा हमारा पर्टिकुलर नेगेटिव। अब देखिए, अब इसमें हमें देखना कि कौन सा जो कथन है वो इसके विपरीत होगा, ठीक है। और अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि जो विपरीत होता है उसके अंदर हम क्या करते हैं, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमने देखा था, इसके अंदर जो कंट्राडिक्टरीज जो होते हैं वो एक दूसरे के विपरीत होते हैं। कंट्राडिक्टरीज के अंदर जो हमारा पर्टिकुलर नेगेटिव होता है वो विपरीत किसके होता है, यूनिवर्सल जो पॉजिटिव होता है उसके हमारे विपरीत होता है। ये ये चीज़ मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाई। आप हमारी पहले की जो सुबह की जो वीडियो है वो देख सकते हैं, उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसके अंदर क्या होगा दोस्तों, इसका सही आंसर होगा सभी व्यक्ति ईमानदार होते हैं। यानी कि अब देखिए, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते, वो क्या है, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं होते, तो इसका विपरीत क्या होगा, सभी के सभी जो व्यक्ति है वो ईमानदार होते हैं। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन हम कर सकते हैं दोस्तों। और आगे हम जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छे तरीके से ये कॉन्सेप्ट समझ में आने लगेगा। और किसी भी तरह की कोई दिक्कत होती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए। और अभी आप थोड़ा धैर्य रखिए, हम आगे और भी क्वेश्चन करने वाले हैं तो उनमें आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि यदि इस कथन को सत्य मान लिया जाए कि अधिकतर विद्यार्थी आज्ञाकारी होते हैं तो निम्नलिखित में से कौन से एक कथन युग्म को सही माना जा सकता है। अब देखिए, इसमें क्या कहा है इसने, वही बात मैं आपको कहता हूँ कि सबसे पहले हमें कथन को समझना चाहिए कि कथन का जो नेचर है वो क्या है। इसने कहा है कि अधिकतर विद्यार्थी आज्ञाकारी होते हैं। इसने ये नहीं कहा कि सभी नहीं कहा, सभी विद्यार्थी आज्ञाकारी होते, ये बात नहीं कही। इसने कहा है कि अधिकतर, तो इसका क्या होगा दोस्तों, ये हमारा आई होगा। आई का मतलब है पर्टिकुलर पॉजिटिव, यानी कि अधिकतर विद्यार्थी हमारे आज्ञाकारी होते हैं, ये हो गया आई। और उसके बाद में हम देखते हैं कि इनमें से कौन-कौन से कथन है वो सही हो सकते हैं।
अब चलिए हम इसके ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। अब देखिए इन्होंने सबसे पहला ऑप्शन दिया है कि सभी आज्ञाकारी व्यक्ति विद्यार्थी होते हैं। ये बात तो दोस्तों सही नहीं है, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे व्यक्ति का जिक्र नहीं किया है ऊपर, तो हम अपनी तरह से कोई भी आंसर नहीं दे सकते, हमें कथन देखना है। अब ऑप्शन नंबर टू, सभी विद्यार्थी आज्ञाकारी होते हैं। अब देखिए इसमें ये चीज़ आ तो रही है, देखिए ए ओ इन्होंने आई इन्होंने कहा है कि अधिकतर विद्यार्थी आज्ञाकारी होते, तो इससे कुछ संभावना बनती है कि सभी के सभी विद्यार्थी हमारे आज्ञाकारी हो, ये संभावना बनती है, लेकिन हम इसे सौ परसेंट सही नहीं कह सकते। अगला देखते हैं, कुछ विद्यार्थी आज्ञाकारी होते हैं, ये बात इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों। अब देखिए इसने कहा है कि अधिकतर विद्यार्थी आज्ञाकारी होते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि कुछ विद्यार्थी जो है आज्ञाकारी होते हैं, ये बिल्कुल इसकी बात सही है। कुछ विद्यार्थी आज्ञाकारी नहीं होते, ये बात भी इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि हमने एक पीछे किया था, उसके अंदर मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए हमारा ये जो होता है सब कंट्रेरीज जो होता है उसके अंदर क्या होता है कि अगर आई सही है तो ओ भी हमारा सही होगा। ये चीज़ मैंने आपको बताई थी सब कंट्रेरीज के अंदर। अगर हमारा यूनिवर्सल पॉजिटिव सही है तो यूनिवर्सल नेगेटिव भी सही होगा। यानी कि इसके अंदर क्या होता है कि कुछ चीज़ें सही है, यानी कि कुछ विद्यार्थी आज्ञाकारी है तो कुछ विद्यार्थी आज्ञाकारी नहीं होंगे। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो आएगा सी आएगा, फोर एंड थ्री, यानी कि ये आएगा कुछ विद्यार्थी आज्ञाकारी होते और कुछ विद्यार्थी आज्ञाकारी नहीं होते। तो इस तरह से दोस्तों बिल्कुल आसानी से आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हमारे पास है दो अभिकथनों के उद्देश्य और विधेय की शब्दावली यदि ऐसी है कि एक की शब्दावली दूसरे का निषेध करती है तो उन दोनों के बीच का संबंध क्या कहलाता है। अब देखिए एक दूसरे का निषेध मतलब यानी कि एक दूसरे का विरोध करती है, तो उसे हम किस तरह की शब्दावली कहेंगे। ये चीज़ मैंने आपको बताई थी दोस्तों, कंट्राडिक्टरीज होते हैं और ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए कंट्राडिक्टरीज के अंदर मैंने आपको यहाँ पे पहले बताया था कि एक शब्दावली दूसरे का विरोध करती है। कंट्रा था दोस्तों कि जो कंट्राडिक्टरीज जो होती है वो ए ओ का विरोध करती है और ई आई का विरोध करती है, और इस तरह से बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हो। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हमारा है आगे क्वेश्चन नंबर सत्रह, ये हमने शायद कर लिया, हाँ ये। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह आ रहा है, इसके अंदर सितंबर 2013 के अंदर आया था। यदि दो प्रतिशतियों में से दोनों एक दूसरे एक साथ गलत नहीं हो सकती परंतु दोनों एक साथ सही हो सकती है, उन दोनों के बीच का संबंध क्या है। अब देखिए दोस्तों ये बात मैंने आपको अभी बताई कि दो ऐसे कथन जो सही हो सकते एक साथ लेकिन गलत नहीं हो सकते, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम सब कंट्रेरी कहेंगे। अब देखिए इसका भी मैं आपको दिखा रहा हूँ।
ये देखिए, ये हम, हमने किया, कहा था कि सम बॉल आर स्ट्रॉन्ग, तो इसका मतलब क्या होता है, some ball are not strong, तो ये क्या होगा हमारा सब कंट्रेरीज होगा इसका आंसर। यानी कि ऐसे कथन जो दोनों के दोनों गलत नहीं हो सकते, दोनों सही हो सकते, उसे हम क्या कहेंगे, सब कंट्रेरीज कहेंगे। तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों वो हमारा बी आंसर आ जाएगा, यानी कि इसके अंदर आई और ओ की जो बात चल रही थी, यानी कि कुछ व्यक्ति ईमानदार है, कुछ व्यक्ति ईमानदार नहीं है, इस तरीके से भी इसको हम समझ सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से जो क्वेश्चन है हमारे हो रहे हैं। चलिए दोस्तों अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। जुलाई 2016 के अंदर ये क्वेश्चन आया था। यदि यह कथन कि सभी चोर गरीब होते हैं गलत है, वही बात मैं कह रहा हूँ आपको कि सबसे पहले हमें कथन को समझना चाहिए कि कथन क्या कह रहा है। अब देखिए इसने कहा है कि सभी चोर गरीब होते हैं, ये बात गलत है। अब देखिए सबसे पहले ये ड्रॉ कीजिए, सभी चोर गरीब होते, ये हमने ए मान लिया, सभी चोर गरीब होते, ये बात ये कह रहा कि ये गलत है, ये बात क्या है, गलत है, सभी चोर गरीब होते, ये बात गलत है। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा वो हमें बताना है इसमें। अब देखिए ये गलत है तो इसके विपरीत क्या होगा, सही क्या होगा वो बताइए। वो मैंने आपको बताया था कि जब हमारा यूनिवर्सल पॉजिटिव अगर गलत हो तो हमारा क्या होगा, पर्टिकुलर नेगेटिव हमारा सही होगा, यानी कि ओ जो है हमारा वो सही होगा। ओ में क्या आता है, वो आता है कि कुछ चोर गरीब नहीं होते। चलिए मैं आपको अच्छे से समझाने के लिए दोबारा फिर अपने चार्ट के ऊपर लेके चलता हूँ। अब देखिए इसके अंदर कंट्रेरीज के अंदर क्या होता है, ऑल बॉल आर स्ट्रोंग, तो इसके जो विपरीत होता है वो क्या होता है दोस्तों, some ball are not strong, ये होता है। तो इस तरीके से बिल्कुल आसानी से हम ये क्वेश्चन कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको क्वेश्चन है वो समझ में आ रहे होंगे, और अगर कोई भी बात समझ में नहीं आ रही है, हो सकता है कि मेरे से भी गलती हो जाए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए ज़रूर बताना, और कोई बात समझ में ना आए तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हैं। हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों यहाँ पे ये दिया, यहाँ पे भी आप हमें सवाल जवाब कर सकते हैं और हमारा पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। और चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह है अगस्त 2016 में आया था। यदि दो अभिकथन इस प्रकार संबंध हो कि वे दोनों गलत नहीं हो सकते, हालांकि वे दोनों सही हो सकते हैं, तो उनके संबंध को क्या कहेंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों हमने अभी किया है और ये क्वेश्चन दोबारा फिर रिपीट हो गया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये देखते कि ये देखो इसने क्या कहा है, वे दोनों गलत नहीं हो सकते और वे सही हो सकते हैं, यानी कि दोनों के दोनों क्या है, गलत नहीं हो सकते, दोनों के दोनों सही हो सकते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, तो वो होता है दोस्तों हमारा सब कंट्रेरी होता है। और यही क्वेश्चन हमने अभी किया था पीछे, मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों यही क्वेश्चन मैं दिखा रहा हूँ, ये सितंबर 2013 में आया था कि दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकते परंतु दोनों एक साथ सही हो सकते हैं। तो ये मैंने आपको बताया था कि जो पर्टिकुलर पॉजिटिव और पर्टिकुलर नेगेटिव जो है वो दोनों के दोनों एक साथ गलत नहीं हो सकते, दोनों एक साथ सही हो सकते हैं। तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों वो हमारा सब कंट्रेरी आएगा। और यही क्वेश्चन हमारा दोबारा फिर रिपीट हुआ था यहाँ पे, ये देखिए ये अगस्त 2016 के अंदर दोबारा फिर आ गया कि वे वे दोनों गलत नहीं हो सकते, सही हो सकते, तो उसे हम क्या कहेंगे, सब कंट्रेरी कहेंगे। तो ये क्वेश्चन आप ध्यान में रखना, हो सकता है अब की बार फिर आ जाए। और दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बता देता हूँ कि आप जो है इंग्लिश में याद रखना इन सभी चीज़ों को, क्योंकि हिंदी में आपको हमेशा कंफ्यूज करने वाले वर्ड दिए जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा। आप ये कहेंगे कि सर आपने तो हमें ये चीज़ पढ़ाई नहीं है, लेकिन जब आप इंग्लिश में देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये चीज़ हमने पढ़ी हुई है। तो ज़रूरी है हमारे लिए इंग्लिश हिंदी दोनों में पता होना, और मोस्ट ज़रूरी तो हमें इंग्लिश में पता होना ज़रूरी है। और आगे देखते दोस्तों, आगे हमारा क्वेश्चन नंबर 26, ये अगस्त 2016 में आया है। यदि समान उद्देश्य तथा विधेयक के दो समान निरपेक्ष तर्क वाक्य इस प्रकार संबंध है कि अगर एक अनिर्धारित रहता तो दूसरा भी अनिर्धारित होगा, उनका संबंध क्या कहलाता है, ये हमें बताना है दोस्तों। देखिए इसके बारे में भी मैंने आपको करवाया था, मैं आपको वो पीडीएफ दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब ये देखिए दोस्तों, हमने सुबह की थी कंट्राडिक्टरीज क्या होता है, उसके अंदर हमने देखा था कि अगर एक अनडिटरमाइंड रहता यानी कि एक का रिजल्ट नहीं निकलता तो दूसरे का भी हम रिजल्ट नहीं निकाल सकते। यानी कि कंट्राडिक्टरीज के अंदर क्या होता है, यूनिवर्सल जो पॉजिटिव होता है वो विपरीत होता है हमारे पर्टिकुलर नेगेटिव के। अगर हमें ये पता नहीं चले कि यूनिवर्सल पॉजिटिव है या नहीं है, अगर यूनिवर्सल पॉजिटिव के बारे में पता नहीं चले तो हम पर्टिकुलर पॉजिटिव के पर्टिकुलर नेगेटिव के बारे में भी हम कुछ नहीं कह सकते। यानी कि अगर हमें ए ना पता हो तो हम ओ के बारे में भी पता नहीं कर सकते। यही हमारा क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका जो आंसर है वो कंट्राडिक्टरीज आएगा। ये जो चार्ट है दोस्तों ये अच्छे से देख लेना सुबह। अब देखिए दोस्तों, यही बात इसमें कही गई है कि एक अगर अनिर्धारित रहता तो दूसरा भी अनिर्धारित रहेगा, तो उस समय उस समय हमारा उन दोनों में क्या संबंध होगा, तो वो दोनों क्या होंगे दोस्तों, वो हो गए हमारे कंट्राडिक्टरीज होंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला है हमारा दिसंबर 2018 के अंदर आया था, निम्नलिखित में से कौन सा एक मान्य हो सकता है। अब ये देखिए इसने कहा है कि सभी जानवर जंगली हैं। अब इसका नेचर क्या हुआ दोस्तों, ये हो गया हमारा यूनिवर्सल पॉजिटिव, यानी कि सभी जानवर जंगली है। और इसका जो इससे रिलेटेड क्या होगा, इससे रिलेटेड इससे नीचे होता है दोस्तों कि कोई भी गैर जानवर जंगली नहीं है। ये एक बार साइड में छोड़ देते, देखते हैं इस पर, कुछ जानवर जंगली नहीं होते, ये भी हम देखते हैं कि कुछ जानवर जंगली नहीं होते। ये तो दोस्तों ये वो आ गई विपरीत वाली बात आ गई, यानी कि ये पर्टिकुलर नेगेटिव वाली बात आ गई, तो ये नहीं होगा। आगे देखते हैं कोई भी जानवर जंगली नहीं होता, ये आ गई दोस्तों हमारी ई बात आ गई, यूनिवर्सल नेगेटिव की बात आ गई। और यूनिवर्सल नेगेटिव ये भी दोनों एक एक साथ सही नहीं हो सकते।
ए और ई दोनों एक साथ सही नहीं हो सकते। कुछ जानवर जंगली है, अब ये इसकी बात सही है दोस्तों। अब ये कह रहा है कि सभी जानवर जंगली है, तो इस बेस पे हम क्या कह सकते हैं कि कुछ जानवर जंगली है। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। अब हम देखते हैं दिसंबर 2018 का क्वेश्चन। अब देखिए इसमें इन्होंने कहा है कि कोई कुत्ता छुपाया नहीं है। सबसे पहले हमें इसके नेचर को समझना ज़रूरी है दोस्तों। अब ये कह रहा है कि कोई कुत्ता छुपाया नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये यूनिवर्सल नेगेटिव है, कोई कुत्ता छुपाया नहीं है, ई है ये। अब ये, ये कह रहा है कि यह गलत है, इसे चलिए हम गलत मान लेते हैं, ये चीज़ गलत है भाई इसकी। तो निश्चित सत्य होने का दावा किया जा सकता। तो सत्य क्या होगा अगर हमारा यूनिवर्सल नेगेटिव गलत हो तो सत्य क्या होगा, इसके अपोजिट में क्या होगा, ई के अपोजिट में क्या होता है दोस्तों। मैंने बताया था ई के अपोजिट में होता है हमारा पर्टिकुलर पॉजिटिव, यानी कि आई होता है। चलिए ये मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब ये देखिए दोस्तों कंट्राडिक्टरीज के अंदर क्या होता है कि ई अगर गलत है तो आई हमारा सही होगा। ये आप नीचे पढ़ भी सकते हैं, एक सही है तो दूसरा गलत होगा, और अगर एक गलत है तो दूसरा सही होगा। अब दूसरा दो नंबर पे पढ़िए, अगर एक गलत है यानी ई गलत है तो दूसरा सही होगा, यानी कि आई इसमें सही होगा। तो यही, यहीं से हमें समझना है दोस्तों, यहीं से हमारा क्वेश्चन सही होगा। देखिए दोस्तों अभी हमने समझा कि अगर हमारा ई गलत हो तो सही क्या होगा, हमारा आई सही होगा, यानी कि पर्टिकुलर पॉजिटिव। पर्टिकुलर पॉजिटिव के अंदर क्या होता है, कुछ चीज़ें सही होती है। तो इनमें देखते हैं दोस्तों जो हमारा पर्टिकुलर पॉजिटिव है वो कौन सा पॉइंट है। अब सबसे पहले ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, कुछ कुत्ते चौपाया है। तो दोस्तों हमें ये देखिए, ये सबसे पहले ये बात मिल गई कि कुछ कुत्ते चौपाया है, मतलब पर्टिकुलर पॉजिटिव हमें मिल गया। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए होगा, कुछ कुत्ते चौपाया है, यानी कि कुछ कुत्ते ऐसे जिनके चार टांगें होती हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछ सकते हैं। और अगर कोई ज़्यादा बड़ी समस्या है तो आप हमें व्हाट्सअप के ज़रिए अपना सवाल जवाब भेज सकते हैं। और अगर आप चाहें तो हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, उसमें हम आपको सिस्टमेटिक तरीके से स्टडी करवाते हैं, दस, दस यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं और Old Papers. अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप हमें व्हाट्सअप मैसेज कीजिए, उस पर हम आपको पूरी जानकारी दे देंगे। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों हमने आप सभी के लिए एक 60 दिन का सुपर बैच तैयार किया है। इसके अंदर हम आपको पेपर फर्स्ट की बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करवाएंगे जो 25 मार्च से शुरू हो रहा है। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देंगे, 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर देंगे, Live Mock Test देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको पेपर सेकंड भी देंगे 2012 से लेके 2019 तक, जिससे आप पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड की बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं। तो अगर किसी भी दोस्त को हमारा ये 60 दिन का बैच ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों जैसा कि आप वीडियो का थंबनेल देख रहे हैं, इसके अंदर हमने बताया कि दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन ugc NET exam में आता है और मैं आपको विद लाइव प्रूफ के दिखाऊंगा। दोस्तों बिल्कुल आसान क्वेश्चन ugc NET के अंदर आता है, इसका आंसर आप केवल और केवल 2 सेकंड के अंदर दे सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना, जिससे आप अच्छे से एग्जाम कर सकें।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक Old Year क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
दोस्तों logical reasoning के अंदर वैसे तो बहुत से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो इन सभी को हम स्टेप बाय स्टेप यानी कि हर एक वीडियो में करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में हम एनालॉग आर्ग्यूमेंट यानी कि सादृश्यमूलक तर्क के बारे में बात करेंगे और इसको हम कितने आसानी से कर सकते हैं ये हम आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों हमारा दिसंबर 2013 के क्वेश्चन पेपर में आया था। इसके अंदर क्या है कि ये देखिए क्वेश्चन नंबर 14, 14 नंबर क्वेश्चन, शनि और मंगल दोनों पृथ्वी की तरह ही ग्रह है, वे सूर्य से प्रकाश ग्रहण करते हैं और पृथ्वी की तरह ही सूर्य के चारों तरफ घूमते हैं। तो दोस्तों ये डेफिनेशन इन्होंने यहाँ पे दी है, तो इसे हमें पढ़ के हमें बताना है कि ये किस तरह का तर्क है। तो इसमें अगर दोस्तों देखोगे तो इसका आंसर आएगा सादृश्यमूलक तर्क। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सादृश्यमूलक का मतलब क्या होता है। सादृश्यमूलक का मतलब होता है यानी कि उसके जैसा दिखने वाला, ठीक है, जिसके अंदर हम किसी चीज़ का कंपेयर कर रहे हैं किसी चीज़ के साथ, तो वहाँ पे क्या होगा, सादृश्यमूलक तर्क होगा। और इंग्लिश में हम इसे क्या कहते हैं, एनालॉजिकल आर्ग्यूमेंट कहते हैं। और दोस्तों अभी मैं आपको आगे क्वेश्चन दिखाऊंगा, इन, इसकी हम पहचान कैसे करेंगे। इसके अंदर क्या होगा कि हम एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कंपेयर करेंगे और इसमें ऐसे आएगा जैसे कि उसकी तरह, इस तरह के हमें सेंटेंस देखने को मिलेंगे जिससे हम बिल्कुल आसानी से पता कर सकते हैं कि इसका आंसर सादृश्य मूलक है। तो चलिए अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये देखिए दोस्तों, जून 2014 का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 13 इसके अंदर इन्होंने दिया है, जिस प्रकार किसी सेना को छोटी छोटी टुकड़ियों में बांटने से सेना की शक्ति क्षीण हो जाती है, उसी प्रकार। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसने कहा है कि जिस प्रकार सेना की छोटी छोटी टुकड़ियों को बांटने से सेना की शक्ति क्षीण हो जाती है, उसी प्रकार, यानी कि यहाँ पे एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कंपेयर कर रहे हैं। तो यहाँ से हम बिल्कुल आसानी से पता लगा सकते हैं कि इसका आंसर क्या आएगा। तो दोस्तों इसका आंसर हमारा आएगा सादृश्य मूलक तर्क, यानी कि एनालॉजी, यानी कि एनालॉजिकल आर्ग्यूमेंट। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर हम बिल्कुल आसानी से दो सेकंड के अंदर दे दे सकते हैं, बस हमें थोड़ा सा परखने की आवश्यकता है। अब ये देखिए दोस्तों, दिसंबर 2014 का क्वेश्चन पेपर है और इसके अंदर देखिए क्वेश्चन नंबर 22, बेहतर शिक्षा का लाभ उठाकर किसी आदमी का अपने को स्त्री से अधिक बुद्धिमान मानना इसी प्रकार है जैसे। अब देखो दोस्तों यहाँ पे भी इसने क्या कहा है, जैसे, यानी कि इसमें कंपेयर कर रहा है एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कंपेयर कर रहा है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, सादृश्यमूलक तर्क आएगा। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना आसान है हमारे लिए करना। और अगर आप इसे इंग्लिश में पढ़ना चाहो तो इंग्लिश में भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इंग्लिश के अंदर ये है 22, तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से पढ़ के इसका आंसर दे सकते हैं। तो दोस्तों मेरे को नहीं लगता कि इससे आसान कोई क्वेश्चन ugc net के अंदर आ सकता है, और ये बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। और अभी मैं आपको और भी दिखा देता हूँ कि ये क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हुआ है। ये देखिए दोस्तों, दिसंबर 2015 के अंदर क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन नंबर 31। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि शिक्षकों का रोजगार पूर्व परीक्षण बिल्कुल उचित है क्योंकि चिकित्सकों, वास्तुकारों एवं अभियंताओं जो इस समय नियुक्त है को ऐसे परीक्षण का सामना करना पड़ा। तो दोस्तों इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर कंपेयर किया हुआ है, शिक्षक हो गए, चिकित्सक हो गए, वास्तुकार हो गए, इन सभी का कंपेयर किया हुआ, कंपैरिजन कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा इसका आंसर दोस्तों, इसका आंसर आएगा सादृश्य मूलक तर्क, यानी कि। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगर आप ये इंग्लिश में देखना चाहो तो इंग्लिश में मैं दिखा देता हूँ आपको, ताकि ये देखिए ये अपना 31 इंग्लिश में यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि किस तरह से रिपीट हुआ है ये। ये देखिए दोस्तों जुलाई 2016 का क्वेश्चन पेपर है ये, और इसके अंदर 31 क्वेश्चन नंबर है, ये वही है। और इसके अंदर क्या है ये देखिए कि यह कल्पना करना कि इस अनंत अंतरिक्ष में पृथ्वी ही एक बसी हुई दुनिया है, ऐसा असंगत कथन है, जैसा यह कि बाजरे के खेत में केवल एक दाना उगेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पृथ्वी जो है उसका कंपेयर किया जा रहा है बाजरे के खेत में जो बाजरा उगाते हैं, हम दाने उगाते हैं, उससे इसका कंपेयर किया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसा कि इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे ये देखिए, तो यहाँ पे हम बिल्कुल आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं, बिल्कुल दो सेकंड के अंदर इसका पढ़ के आसानी से आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर होगा सादृश्यमूलक तर्क, ठीक है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कितना आसान है, कितना आसान है, और लगभग हर बार ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। और अभी हमारा जो क्वेश्चन पेपर हुआ था जुलाई 2018 का, उसमें भी आया था। अब ये देखिए जनवरी 2017 का क्वेश्चन पेपर है, इसके अंदर भी इन्होंने ये देखिए महिलाओं तथा पुरुषों की प्रजननात्मक क्रियाविधि अलग-अलग हो सकती है। और ये देखिए आगे पढ़ोगे तो इसमें देखिए ये लिखा हुआ है उसी तरह जिस प्रकार किसी पक्षी के पंखों को, अब देखिए यहाँ पे जो महिला और पुरुष है उसका कंपेयर किसके साथ किया जा रहा है, पक्षियों के साथ कंपेयर किया जा रहा है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आएगा, सादृश्यमूलक तर्क आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितना आसान है, कितना आसान है, और इससे आसान क्वेश्चन शायद ही ugc net में मिलेगा। यहाँ पे आप इसे इंग्लिश में देख सकते हैं। और आगे हम आगे देखते हैं आगे कब ये रिपीट हुआ है। देखिए अब ये देखिए दोस्तों, ये आ गया हमारा नवंबर 2017 का, पीछे आया था जनवरी 2017 में, यानी कि हर क्वेश्चन पेपर में ये रिपीट हो रहा है। ये क्वेश्चन नवंबर 2017 में देख लेते हैं, ये आ गया। जैसे गिलास में बर्फ़ के पिघल, पिघलते गोलों से, आप इसे पूरा पढ़ोगे तो इसमें आपको आप देखोगे कि कंपेयर किया जा रहा है, जैसे गिलास में बर्फ़, ठीक है, इसमें कंपेयर किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जहाँ पे हम कंपेयर करते हैं तो उसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, उसका आंसर आएगा सादृश्यमूलक। तो दोस्तों इस क्वेश्चन, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो ये क्वेश्चन तो डेफिनेटली ठीक होना ही चाहिए किसी भी हालात में। और एक चीज़ और देखना दोस्तों, अगर कहीं ऐसा ना हो कि ऑप्शन के अंदर सादृश्य मूलक दिया हो और वहाँ पे कंपेयर ना किया गया हो, ठीक है, हमें ये देखना ज़रूरी है कि वहाँ पे कंपैरिजन है या नहीं है। कंपेयर कंपैरिजन होगा तभी उसका आंसर क्या आएगा, सादृश्य मूलक आएगा। तो थोड़ा सा ये भी ध्यान देने की आवश्यकता है, कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि सादृश्य मूलक आएगा, सादृश्य मूलक आएगा और क्वेश्चन कोई अलग ही आ जाए, उसके अंदर ऑप्शन दिया हो सादृश्य मूलक, आप एक सेकंड के अंदर आंसर लगा दो सादृश्य मूलक, और फिर आप मेरे को कहो कि सर आपने तो कहा था सादृश्य मूलक आएगा सभी का, तो आएगा, लेकिन थोड़ा क्वेश्चन को पढ़ना कि उसमें कंपेरि कंपैरिजन किया हुआ है या नहीं, ठीक है।
तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, जुलाई 2018 का अभी जो अपना क्वेश्चन पेपर हुआ है उसमें, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आप पूरा सेंटेंस पढ़ोगे तो ये देखिए आगे आ रहा है, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए, जिस प्रकार कॉन्केव दर्पण उस पर पड़ने वाली सभी किरणों को एक बिंदु पर संग्रहित करता है, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंपैरिजन कर रहा है कि जिस प्रकार, यानी कि जिस तरह से, ठीक है, कंपैरिजन कर रहा है यहाँ पे। आप ये पूरा का पूरा सेंटेंस पढ़ लेना, क्योंकि अगर मैं पढ़ूंगा इसे तो काफ़ी लंबी ये वीडियो बन जाएगी। आप इस वीडियो को रोक के आसानी से पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जहाँ पे हम कंपैरिजन करते हैं तो उसका आंसर क्या आएगा, सादृश्यमूलक तर्क, यानी कि एनालॉजिकल आर्ग्यूमेंट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे लिए कितना आसान है, कितना आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। और दोस्तों
तो दोस्तों इस तरह से ये क्वेश्चन आप बिल्कुल आसानी से दो सेकंड के अंदर कर सकते हैं, आपने विद लाइव प्रूफ देखा। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें।
N T A U G C net यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम logical reasoning के अंदर करने वाले हैं इंडक्टिव और डिडक्टिव रीजनिंग। दोस्तों इसमें से बहुत से क्वेश्चन आज तक आए हैं और आगे भी इनमें से आने की संभावना है। ये जो टॉपिक है दोस्तों थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला हो सकता है, काफ़ी दोस्तों को इसमें बहुत प्रॉब्लम होती है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ ये क्वेश्चन सभी करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि किस तरह से ये क्वेश्चन हम बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
N T A U G C NET यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
दोस्तों सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि इंडक्टिव डिडक्टिव रीजनिंग में से किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जून 2013 में एक क्वेश्चन आया था। इसके अंदर उन्होंने कहा है कि एक निगमनात्मक तर्क मान्य नहीं हो सकता। इसमें बताना है कि हमारा जो डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट है वो कौन सा वैलिड नहीं होगा, वो इसमें से हमें बताना है। तो इसमें काफ़ी तरह की प्रॉब्लम आती है दोस्तों, तो यही हम इस वीडियो में करेंगे। और उसके बाद जैसे ये देखिए दोस्तों, दिसंबर 2015 में क्वेश्चन आया था, एक निगमनात्मक तर्क अवैध होगा। यहाँ पे इन्होंने इनवैलिड पूछ लिया और यहाँ पे इन्होंने वैलिड पूछ लिया था। वैलिड कौन सा होगा और यहाँ पे इन्होंने इनवैलिड पूछ लिया। और ये दोनों के दोनों क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि लगभग सेम है। इसमें भी ये कहा है कि आधार वाक्य सही और निष्कर्ष
सही है। इसी तरह की बातें इसमें कही गई है। तो ये छोटी-छोटी बातें जो हमें ध्यान देना ज़रूरी है और यहीं से हमारा क्वेश्चन सॉल्व आउट होता है। अब देखिए ये जैसे इन्होंने जून दो, जुलाई 2016 में दिया है, इन्होंने वही दोबारा फिर बात कही है कि निगमनात्मक तर्क यानी कि डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट है, इनमें से कौन सा सही होगा। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों बाद में भी आया, 2017 में भी आया, 18 में भी आया और 19 में भी आया है। इवनिंग की जो वीडियो होगी उसमें मैं सारे के सारे क्वेश्चन दिखाऊंगा विद हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले हमें डिडक्टिव और इंडक्टिव रीजनिंग को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए हम समझते हैं सबसे पहले कि टाइप ऑफ आर्ग्यूमेंट। आर्ग्यूमेंट मुख्य रूप से कितने तरह के होते हैं। देखिए आर्ग्यूमेंट जो होते हैं दोस्तों वो मेन रूप से हमारे दो तरह के होते हैं जो हमारे ugc net के अंदर आते हैं, डिडक्टिव और इंडक्टिव रीजनिंग आते हैं। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं और भी काफ़ी तरह के आर्ग्यूमेंट है वो हम आगे की वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये देख लेते हैं कि एक आर्ग्यूमेंट है, आर्ग्यूमेंट क्या होता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप ये पढ़ सकते हैं कि आर्ग्यूमेंट क्या होता है। आर्ग्यूमेंट का मतलब यही होता है दोस्तों, ऐसा कोई तथ्य, ऐसी कोई बात जिससे हम किसी दूसरे को कन्विंस करके, ऐसे ऐसे बात बता के अगले को ऐसे तथ्य दे के जिससे अगला राजी हो जाए हमारी बात मानने को, तो उसे हम कहते हैं आर्ग्यूमेंट कहते हैं। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, आसानी से इसे पढ़ लेना। और अब बात आती है जैसे कि सबसे पहले आता है दोस्तों हमारा डिडक्टिव रीजनिंग आता है। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आए हैं, बहुत क्वेश्चन आए हैं, तो इसे समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसमें क्या होता है कि सामान्य सत्य से तर्क द्वारा अज्ञात सत्य को प्रमाणित किया जाता है। यानी कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, एक चीज़ हमें पता होती है, पहले कोई चीज़ पता होती है और उसके द्वारा कोई ऐसी चीज़ का पता लगाया जाता है जो हमें ना पता हो, अननोन हो, यानी कि अननोन चीज़ का पता लगाया जाता है, नॉन चीज़ से अननोन चीज़ का पता लगाया जाता है। प्राय ज्ञात सत्यों के आधार पर, ज्ञात का मतलब होता है जो चीज़ हमें पता है, ज्ञात सत्यों के आधार पर अज्ञात सत्य का निगमन होता है। Reasoning, reasoning from known to unknown, ये बात आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। नॉन टू अननोन जो होता है वो डिडक्टिव रीजनिंग के अंदर होता है। और भी कई चीज़ें इसके अंदर वो हमें पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए सभी मनुष्य नश्वर है, मोहन मनुष्य है, और ये इन्होंने दो तर्क दे दिए। अब तीसरा है कि अतः मोहन नश्वर है। ये क्या है कि ये इन्होंने निष्कर्ष दिया, ये इन्होंने तर्क दिए। सभी मनुष्य नश्वर है, मोहन मनुष्य है, अतः मोहन एक नश्वर है। ये देखिए ये चीज़ हमें पता थी और ये चीज़ हमने नई खोजी है भाई, अतः यानी कि लास्ट में जो मोहन है वो नश्वर है। इस तरीके से हम इसमें जो आर्ग्यूमेंट है वो करते हैं।
और जो इसके अंदर काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ जो ध्यान देने वाली है वो मैं बताऊं, और इससे पहले हमें एक उदाहरण देख लेना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, जो हमारे क्वेश्चन आते हैं वो कैसे आते हैं। आधार वाक्य किसे कहते हैं? ये होते हैं हमारे आधार वाक्य। आपने देखे होंगे ugc net exam में कि सभी कुत्ते स्तनधारी है, कोई बिल्ली कुत्ता नहीं है। ये हमारे आधार वाक्य है और इन्हीं आधार वाक्यों के आधार पे हमें इनमें से निष्कर्ष निकालना पड़ता है भी इनमें से कौन सा सही है। तो आपने यहाँ पे देख लिया कि आधार वाक्य कौन से होते हैं और निष्कर्ष कौन सा होता है। अब देखिए, अब इसमें जो हमारा डिडक्टिव रीजनिंग है इसमें हमें दो से तीन बातें ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहली बात, निष्कर्ष आधार में निहित किसी भी वस्तु से अधिक का दावा नहीं करता। अब इसे समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों। ये कह रहा है कि निष्कर्ष, निष्कर्ष यानी कि जो हमारा रिजल्ट यहाँ पे निकलेगा इसमें से हमें एक चूज करना है, एक सेलेक्ट करना है। इसमें से जो भी रिजल्ट निकलेगा वो इसमें से ही निकलेगा, इसमें से फालतू कोई भी रिजल्ट यहाँ पे नहीं निकलेगा। यानी कि जो भी हमारा निष्कर्ष है दोस्तों वो क्या है कि वो आधार में निहित किसी भी वस्तु से अधिक का दावा नहीं कर सकता। समझ में आई बात? चलिए मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ कि निष्कर्ष यानी कि रिजल्ट के अंदर हमें जो भी प्राप्त होगा वो इसी के आधार पे होगा, इससे फालतू हम रिजल्ट के अंदर कुछ नहीं दे सकते। सबसे पहली बात, ठीक है। अब दूसरी देखते हैं, निष्कर्ष अंतिम रूप से आधार आधारों द्वारा पुष्ट होता है। ये बात भी इसी से जुड़ी हुई है कि जो हमारा निष्कर्ष होता है दोस्तों वो इसी पे डिपेंड करता है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है तभी हम यहाँ पे रिजल्ट निकाल सकते हैं। अगर यहाँ पे हमें कुछ अच्छे तरीके से नहीं पता है कि आधार वाक्य में क्या दिया है, आधार वाक्य अगर इनकम्प्लीट है तो हम निष्कर्ष नहीं निकाल सकते। और इसके बाद में ये भी है कि निष्कर्ष अंततः आधारिकाओं से निकलता है, यानी कि फाइनल जो रिजल्ट है वो केवल और केवल हमारा जो आधार वाक्य है यहाँ पे ये जो दिए हैं इन्हीं से हमारा निकलता है। तो ये तीन जो बातें दोस्तों हमें याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पे हमने देख लिया कि आधार वाक्य क्या होते हैं और निष्कर्ष क्या होते हैं। अब डिडक्टिव रीजनिंग के अंदर दोस्तों पांच और मुख्य बातें हमें याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उन्हीं के बेस पे हर बार एक क्वेश्चन आता है। तो वो देखिए हम पांच बातें कौन सी है वो देखते हैं। और ये दोस्तों मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये जो पांच बातें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप चाहें तो इनको देख सकते हैं, अगर आपको नेट क्वालिफाई नहीं करना है तो आप ये वीडियो स्किप करके जा सकते हैं। चलिए ये बातें देखते हैं। देखिए सबसे पहली बात इसके अंदर डिडक्टिव रीजनिंग के अंदर ये आती है, एक सही आधार वाक्य, एक गलत आधार वाक्य और एक गलत निष्कर्ष वाला तर्क वैध हो सकता है। अब देखिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं।
आधार वाक्य देखिए, आधार वाक्य सबसे पहले हम देख लेते हैं। आधार वाक्य होते दोस्तों हमारे पास दो होते, ए और बी हमारे पास होता है और एक उसमें से निष्कर्ष निकलता है, यानी कि दो आधार वाक्य और एक निष्कर्ष, टोटल तीन चीज़ें हमारे पास होती है। अब देखिए इसके अंदर एक सही आधार वाक्य और एक गलत आधार वाक्य हो तो उसका जो निष्कर्ष निकले वो गलत हो सकता है, तो ये क्या होगी, हमारी वैलिड चीज़ होगी, यानी कि वैध तर्क हमारा होगा। ठीक है, ये बात आपको समझ में आई। यानी कि दोबारा फिर समझा देता हूँ कि ए हमारी चीज़ सही हो, बी हमारी गलत हो, तो जो हमारा निष्कर्ष है दोस्तों वो गलत निकल सकता है, तो ये जो होगा हमारा सही होगा। ठीक है, अब देखते दूसरी दो नंबर पे बात। अब देखिए अगर हमारा एक ग, एक सही आधार वाक्य हो और दूसरा गलत हो, ये बात हमने देखी, ये इसमें देखी कि एक सही और एक गलत हो तो हमारा क्या होगा, निष्कर्ष गलत होगा। लेकिन अगर एक सही और एक गलत हो तो निष्कर्ष जो है हमारा सही भी हो सकता है। ये चीज़ आप देखिए दोस्तों, ध्यान देने वाली है कि अगर एक आधार वाक्य सही है दूसरा गलत है तो निष्कर्ष है वो गलत भी हो सकता है और निष्कर्ष है वो सही भी हो सकता है, दोनों चीज़ें हैं, तो ये भी क्या होगा हमारा वैलिड होगा। चलिए मैं इसमें इसमें आपको समझा देता हूँ। देखिए अगर हमारा ए सही है और बी जो है गलत है तो जो हमारा निष्कर्ष है वो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। आई बात समझ में? तो अगर सही होगा तो भी हमारा वैलिड है और अगर गलत होगा निष्कर्ष तो भी हमारा आर्गुमेंट है वो सही है, उसे हम वैध कहेंगे। ठीक है, ये दो बात आपको समझ में आई। अब तीसरी बात देखते हैं। देखिए दो सही आधार वाक्य और एक सही निष्कर्ष वाला तर्क वैलिड होगा, यानी कि जो दो हमारे आधार है, जो ए और बी मैंने बताया था, ए भी सही है और बी भी सही है और जो निष्कर्ष है वो भी हमारा सही निकल रहा है। ये दोस्तों सही आएगा, रॉन्ग गलत लिख दिया। जो निष्कर्ष है वो भी हमारा राइट है, तो जो हमारा आर्ग्यूमेंट है वो हमारा वैलिड होगा। यानी कि अगर हमारी तीनों की तीनों चीज़ें सही आ जाए, ये भी ये भी ये भी, तीनों की चीज़ें सही आ जाए तीनों की तीनों, तो हमारा जो आर्ग्यूमेंट है वो भी वैलिड होगा। ठीक है, अब हम अगली चीज़ देखते हैं। अगर हमारी तीनों की तीनों चीज़ें गलत हो, ए भी गलत हो, बी भी गलत हो और निष्कर्ष भी हमारा गलत निकले, तो हमारा क्या होगा, आर्ग्यूमेंट वो भी वैलिड होगा। ठीक है, अब अगली चीज़ देखते हैं जो सबसे लास्ट में आती है, इम्पोर्टेंट है काफ़ी। अब देखिए नंबर पाँच पे क्या आता है कि आधार वाक्य ए हमारा सही है, बी भी हमारा सही है, और लेकिन निष्कर्ष है वो गलत निकल जाए तो ये क्या होगा, अवैध यानी कि इनवैलिड आर्ग्यूमेंट इसे कहेंगे। देखिए इसे मैं समझाता हूँ, इसका मतलब क्या है, नंबर पाँच का मतलब क्या है, यानी कि आधार वाक्य है, हमारे पास कोई दो तर्क दिए गए, तर्क ए भी सही है और बी भी सही है, लेकिन जो निष्कर्ष निकले वो हमारा गलत निकले, तो ये जो आर्ग्यूमेंट होगा दोस्तों ये हमारा गलत होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है और इन्हीं के बेस पे हमारे क्वेश्चन बने हैं। चलिए मैं आपको क्वेश्चन करके दिखाता हूँ, उनसे आप बिल्कुल सही आसानी से समझ जाएंगे कि किस तरह से हमें क्वेश्चन करने हैं। अब देखिए सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है जून 2013 के अंदर आया था। इन्होंने कहा है कि निगमनात्मक तर्क मान्य नहीं हो सकता। अब यहाँ पे सबसे पहले देखिए मान्य नहीं हो सकता, हमें क्या बताना है, इनवैलिड बताना है दोस्तों, इनवैलिड बताना है। तो इनवैलिड देखते इसमें से कौन सा होगा, यदि इसके आधार वाक्य सही है और निष्कर्ष सही है। अब देखिए अभी हमने बात की कि आधार वाक्य ए और बी दोनों सही है और निष्कर्ष भी सही है, तो ये क्या होगा हमारा वैलिड होगा, ये बिल्कुल सही बात होगी। अगला देखते हैं बी, यदि इस यदि इसका इसके आधार वाक्य सही है और निष्कर्ष गलत है। अब ये देखिए दोस्तों ये बात आ गई, यानी कि इसके अगर निष्क जो आधार वाक्य ए भी सही है बी भी सही है, लेकिन निष्कर्ष अगर गलत निकल जाता है तो इसे हम क्या कहेंगे, ये इनवैलिड आर्ग्यूमेंट होगा। ठीक है, तो ये जो न-, जो आर्ग्यूमेंट होगा ये मान्य नहीं होगा, अवैध होगा, गलत होगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे देखते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन नंबर 32 है, इसमें ये दिसंबर 2015 में आया था। एक निगमनात्मक तर्क अवैध होता है, यानी कि इसमें भी इन्होंने इनवैलिड की बात पूछी है कि कौन सा इनवैलिड डिडक्टिव रीजनिंग होगा। अब देखिए इसमें कहा है कि इसके आधार वाक्य और निष्कर्ष सभी असत्य हैं। अब ये देखिए इसने कहा है कि सभी असत्य है, आधार वाक्य और निष्कर्ष, आधार वाक्य ए भी गलत है, बी भी गलत है और निष्कर्ष भी गलत निकले, तो ये चीज़ तो हमारी बिल्कुल सही है, इसे तो हम वैध कहेंगे, यानी कि सारी चीज़ें गलत है तो गलत का तो गलत ही रिजल्ट निकलेगा, ये बात सही है। लेकिन यहाँ पे हमें क्या बताना है, अवैध है, यानी कि इनवैलिड चीज़ हमें यहाँ पे बतानी है। अब आगे है इसके आधार वाक्य सत्य परंतु निष्कर्ष असत्य। अब ये देखिए दोस्तों इसने कहा है कि आधार वाक्य सत्य हो, यानी कि मैं समझा रहा हूँ आपको कि आधार वाक्य ए भी सही है बी भी सही है, लेकिन जो निष्कर्ष है वो गलत निकल जाए, तो ये क्या होगा दोस्तों, ये इसे हम वैलिड आर्ग्यूमेंट नहीं कहेंगे, ये हमारा क्या होगा, इनवैलिड हो गया, यानी कि ये जो आर्ग्यूमेंट है ये हमारा गलत हो जाएगा, तो इसे हम क्या कहेंगे, अवैध तर्क कहेंगे, इनवैलिड आर्ग्यूमेंट, इनवैलिड आर्ग्यूमेंट कहेंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से इसको कर सकते हैं। और यही बात हमने इसके अंदर की थी। ये देखिए ये जो क्वेश्चन है हमारा और ये जो क्वेश्चन है, दोनों के दोनों क्वेश्चन बिल्कुल सेम है। बस यहाँ पे इन्होंने क्या कह दिया, यहाँ पे इन्होंने कह दिया कि निगमनात्मक तर्क अवैध होता है और यहाँ पे मान्य नहीं हो सकता। बात एक ही है दोस्तों, समझने की ज़रूरत है, बस घुमा रखा है।
और आगे दोस्तों, आगे हमारा जुलाई 2016 के अंदर क्वेश्चन आया है, उस कूट का चयन कीजिए जो आधार वाक्य वाले निगमनात्मक तर्क के प्रसंग में सही नहीं है। यहाँ पे क्या बताना है कि सही नहीं है, वो हमें बताना है दोस्तों, क्या सही नहीं है। अब, अब ये देखिए दोस्तों, ये भी क्या कर रहे हैं यूजीसी वाले, ये देखिए दोस्तों, इसमें भी ये एक ऑप्शन नंबर 2 देखिए दोस्तों, इस दो सही आधार वाक्य और एक गलत निष्कर्ष वाला तर्क अवैध हो सकता है। अब इसमें देखिए दोस्तों, इसमें देखते हैं हम, एक सही आधार वाक्य, एक गलत आधार वाक्य और एक गलत निष्कर्ष वाला तर्क वैध हो सकता है। ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों, हमने देखी थी कि ए सही है, बी अगर गलत है तो जो हमारा निष्कर्ष है वो दोस्तों सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। दोनों कंडीशन के के अंदर हमारा जो आर्ग्यूमेंट है वो राइट होगा, वैलिड होगा। ये चीज़ हमने पढ़ी थी, मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आप भूलो मत। ये देखिए, ये जो हमारी ए है ये और ये जो बी है, ये हमने चीज़ देखी थी, ठीक है, ये आप पढ़ लेना दोबारा। और अब देखते हैं जैसे अगला जो ऑप्शन है इसके अंदर, और आप सबसे पहले एक चीज़ देखना कि हमें क्या पता करना, सही पता करना है या गलत पता करना है। सही नहीं है, इनवैलिड हमें पता करना है। अब देखिए, अब इसमें आप खुद बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। मैं कोई आंसर नहीं बता रहा। क्वेश्चन नंबर 33 का क्या आंसर होगा जुलाई 2016 का, इसमें है सही आंसर इसका क्या आएगा वो सभी के सभी दोस्त हमें कमेंट बॉक्स के अंदर जवाब देना। और इसका जो जवाब है ना दोस्तों, जवाब इसी के अंदर है, इसके अंदर मैंने आपको बताया हुआ है, ये जो है ना इनके अंदर मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। और हाँ, आपको ये बताना है, देखिए इसके अंदर हाँ ऑप्शन नंबर ए होगा, एक होगा, दो होगा, तीन होगा, चार होगा, ये आपको बताना है। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। और इवनिंग की जो वीडियो होगी दोस्तों, इसमें हम आपको बिल्कुल आसानी, आसान तरीके से सभी के सभी क्वेश्चन एक बार फिर से करवाएंगे ताकि आपको किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूज़न ना हो। अब आता है दोस्तों हमारे पास इंडक्टिव रीजनिंग, यानी कि आगमनात्मक तर्क आता है। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, किसी वस्तु या प्रक्रिया में जो वस्तु या परिणाम मिलते हैं उसका निरीक्षण किया जाता है और इस तरह अनेक समान वस्तुओं और प्रक्रियाओं में से विशेष तत्वों के आधार पर सामान्य सिद्धांत बनाए जाते हैं। देखिए मैं सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ इसका मतलब क्या होता है। देखिए आगमनात्मक तर्क के अंदर, इंडक्टिव रीजनिंग के अंदर क्या होता है कि हम छोटी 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 चीज़ों को लेते हैं और उनको टेस्ट करते हैं और टेस्ट करने के बाद में कोई हम सिद्धांत बनाते हैं। इसमें मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे कि हम मान के चलिए एक एलमीरा के अंदर गए, तो उसके अंदर जैसे हमने पहली बुक निकाली वो मैथ की निकली, दूसरी बुक निकाली वो भी मैथ की निकली, तीसरी बुक निकाली वो भी मैथ की निकली। हमने दस बुक निकाली, दस की दस जो बुक है वो हमारी मैथ की निकली। तो उससे हमारा क्या मतलब निकला भाई, इस अलमीरा के अंदर जितनी भी बुक्स पड़ी है वो हमारी क्या है, मैथ की बुक पड़ी है। उससे हम एक सिद्धांत, हमारा सिद्धांत तो नहीं कहेंगे लेकिन एक राय हमारी बन गई भाई, इस अलमारी में जो, इस ब्लैक अलमारी में जितनी भी बुक पड़ी है वो हमारी मैथ की बुक पड़ी है, क्योंकि हमने दस बुक निकाली कंटिन्यू, दस की दस जो बुक है हमारी मैथ की बुक निकली। यानी कि छोटी छोटी चीज़ों से जो हमें प्रक्रिया से जो हमें निष्कर्ष निकलता है, जो राय हमारी बनती है, उसे हम इंडक्टिव रीजनिंग कहते हैं। देखिए इंडक्टिव और डिडक्टिव रीजनिंग में जो अंतर है वो आप यहाँ से बिल्कुल आसानी से पढ़ सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इसमें जो जो और इसमें जो दो मुख्य रूप से बातें ध्यान रखने वाली है वो ये है, निगमनात्मक पद्धति में सामान्य सिद्धांतों ते डिडक्टिव रीजनिंग में जो मुख्य बात ध्यान रखने वाली है वो ये है दोस्तों, इसमें सामान्य सिद्धांतों से विशेष तथ्य की ओर जाया जाता है, सामान्य से विशेष की ओर जाया जाता है। लेकिन आगमनात्मक में दोस्तों क्या होता है, विशेष गुणों के आधार पर सामान्य सिद्धांतों का निर्माण किया जाता है। तो ये जो मेजर चीज़ है दोस्तों, ये हमें ध्यान रखने वाली है। और भी इसमें कई बातें वो आप पढ़ सकते हैं, बिल्कुल आसान है। और दोस्तों इवनिंग की जो वीडियो होगी हमारी वो आप बिल्कुल देखना, उसके अंदर हम सभी क्वेश्चन करवाएंगे, इंग्लिश हिंदी में क्वेश्चन करवाएंगे। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
N T A U G C net यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store. दोस्तों आज हम logical reasoning में वेन डायग्राम करने वाले हैं। वेन डायग्राम से रिलेटेड तीन से चार क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें से बहुत से क्वेश्चन आते हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना। दोस्तों सबसे पहले हम ये देखते हैं कि वेन डायग्राम होता क्या है, वेन डायग्राम किसे कहते हैं। देखिए वेन डायग्राम की मैं बात करूँ तो इसमें से कई तरह के क्वेश्चन आते हैं। मैं आपको थोड़ा एग्जांपल दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, एक इस तरह का क्वेश्चन आता है, इसके अंदर हमें तीन से चार सर्कल दिए हुए होते हैं, मोस्टली तीन होते हैं दोस्तों, तीन सर्कल दिए हुए होते हैं और उसमें से हमें चूज करना होता है ऑप्शन। एक क्वेश्चन तो हमारा ugc net में इस तरह का आता है और जो दूसरा क्वेश्चन आता है दोस्तों वो आता है हमारा डेफिनेशन से रिलेटेड आता है, उसकी जो बातें उससे रिलेटेड आता है कि इन निम्नलिखित में से कौन सी बात सही है वेन डायग्राम से रिलेटेड। तो ये दोनों क्वेश्चन हमें करने ज़रूरी है। और एक और जो क्वेश्चन आता है कथन अभिकथन का, वो भी हम वेन डायग्राम से सॉल्व करते हैं, तो वो भी हम करेंगे। ये सभी क्वेश्चन हम करेंगे दोस्तों।
इसमें मुख्यतः क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर वेन डायग्राम के माध्यम से दी गई वस्तुओं के समूह को वर्गीकृत करना, यानी कि इसके अंदर हमें काफ़ी तरह की चीज़ें दी हुई होती है और उनको हम समूह में अलग-अलग डिवाइड करते हैं। और इसके अंदर जैसे अक्षरों के माध्यम से, संख्याओं के माध्यम से भी हम अपनी चीज़ों को डिवाइड करने की कोशिश करते हैं। जैसे जैसे ये जो चैप्टर है हम करेंगे दोस्तों, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, इसकी जो डेफिनेशन वगैरह है, इससे रिलेटेड जो भी बातें हैं वो हम पढ़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं। तो इसमें जो अच्छी बातें हैं और जो नेगेटिव बातें हैं वो दोनों चीज़ें हम देखने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि वेन डायग्राम, वेन आरेख हमारी समझ को बढ़ाता है। और यहाँ पे आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, दोनों हमने दिए हुए हैं। Venn diagram can encourage our understanding. और उसके बाद है वेन आरेख संकेत पद्धति का स्पष्ट तरीका है। Venn diagram, Venn diagram is clear method of notation. ये क्या है कि इससे हमें संकेत मिल जाता है कि कौन सी चीज़ क्या है, एक हमें एक इंडिकेशन ये दे देता है। उसके बाद जैसे वेन डायग्राम अधिक कथनों और श्रेणियों को प्रदर्शित करता है। जो वेन डायग्राम वो क्या करता है दोस्तों, Venn diagram represent preposition as well as classes. तो इसके अंदर जो कथन अभिकथन होते हैं उनको वो अच्छे तरीके से डिफाइन कर देता है। और कथन अभिकथन से रिलेटेड भी हम क्वेश्चन करेंगे, तो आप थोड़ा वेट कीजिए। और एक चीज़ दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि ये जो है ना, ये अपने जितने भी मैं ये करवा रहा हूँ पॉइंट, ये बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। इनमें से क्वेश्चन आए हैं, कम से कम छः से सात क्वेश्चन आए हैं। और ये जो क्वेश्चन है ना, ये देखिए, ये जो क्वेश्चन है हमारा आया हुआ क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चन काफ़ी क्वेश्चन हमारे एग्जाम के अंदर आए हैं। तो इन सभी पॉइंट को आप अच्छे से दे, देख लीजिए एक बार।
अब आगे देखते हैं दोस्तों, आगे इसमें क्या है, ये आगे वेन डायग्राम अभिकथन और श्रेणियों को प्रदर्शित करता है, ठीक है। ये संकेतन की स्पष्ट पद्धति उपलब्ध कराता है, ये चीज़ हमने ऊपर यही पढ़ी थी, यहाँ पे ये बात होगी। और ये जितने भी पॉइंट है ना दोस्तों, ये हमारे पेपर के अंदर आए हुए हैं और रिपीट हुए हैं। ये देखिए, ये यहाँ भी रिपीट हुआ है और ये यहाँ भी रिपीट हुआ है। और मैं आपको कई बार कहता हूँ भी, कहता भी हूँ कि जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा रिपीट होता है ugc net के अंदर। आगे दोस्तों, यह वैध परीक्षण की प्रत्यक्ष पद्धति उपलब्ध कराता है। It can provide the direct method of testing the validity. ये किसी भी चीज़ को, अ, टेस्ट करने के लिए एक डायरेक्ट मेथड हमें प्रोवाइड करवाता है। संवाक्य संबंधी न्याय आकार के प्राथमिक अनुमानों की वैधता का प्रतिनिधित्व और मूल्यांकन करना। अब हो सकता है आपको ये हिंदी में समझ में ना आए, हिंदी में कई बार जो लैंग्वेज है थोड़ी सी डिफिकल्ट हो सकती है, तो आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। Represent the assess the validity of elementary inference of syllogistic form, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और आगे हम बात करें वेन आरेख चिंतनांकन की स्पष्ट विधि है। इसका मतलब क्या है, Venn diagram is a clear method of notation, यानी कि वेन डायग्राम से हम अच्छे तरीके से सोच सकते हैं, समझ सकते हैं और अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। वेन आरेख, अ, निपाधिक न्याय वाक्य के वैधता परीक्षण की सर्वाधिक प्रत्यक्ष विधि है। अब अब देखिए हिंदी के अंदर हम कैसा कंफ्यूज हो जाते हैं, पता ही नहीं चलता किसका क्या मतलब है, तो इंग्लिश में हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। Venn diagram is the most direct method of testing the validity. अब ये चीज हमने यहाँ पे ऊपर की थी, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे की थी, provide the direct method of testing the validity. ये चीज आपको ध्यान में रखनी जरूरी है दोस्तों। जो वेन डायग्राम है वो हमें डायरेक्ट मेथड प्रोवाइड करवाता है, अ, testing the method of categorical syllogisms, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि वेन डायग्राम हमें डायरेक्ट मेथड प्रोवाइड करवाता है किसी भी चीज को वैलिडेट करने के लिए।
और इसके बाद में जैसे एक और एक दो और पॉइंट वो भी देख लेते हैं हम इसमें। वेन आरेख विधि में निरापोधिक न्याय वाक्य के परीक्षण के लिए तीन अधिव्यापक वृत्त बनाए जाते हैं। इसके अंदर क्या होता है, in a Venn diagram method the three overlapping circle are drawn from testing a categorical syllogism. अब देखिए कैटेगोरियल सिलोजिज्म को डिफाइन करने के लिए हम तीन सर्कल इस तरीके से बनाते हैं। तीन कैसे भी हो सकते हैं दोस्तों, वो तीन ऐसे भी हो सकते हैं। इसके अंदर तीन सर्कल होते हैं। तीन सर्कल क्यों लिए जाते हैं, उसके अंदर जैसे बताया था कि दो तो हमारे अभिकथन होते हैं और एक हमारा निष्कर्ष होता है, तो इसलिए हम तीन लेते हैं इसके अंदर। और वेन आरेख तर्कों को आलेखीय रूप से प्रदर्शित करता है। Venn diagram represent the argument graphically. Venn diagram के अंदर क्या करते हैं हम, ग्राफिकल तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, उसे समझने की कोशिश करते हैं। ये सभी के सभी जो पॉइंट है दोस्तों आप एक बार अच्छे से देख लेना। अगर आप चाहे तो वीडियो को रोक के इसका स्क्रीनशॉट लेकर नोट्स भी बना सकते हैं। इसमें से मैं डेफिनेटली कह रहा हूँ दोस्तों, आपकी बार एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, क्योंकि इसमें से पीछे बहुत से क्वेश्चन आ चुके हैं। तो ये पूरे सभी के सभी पॉइंट आप अच्छे से कर लेना। और अब एक और जो पॉइंट आता है दोस्तों इसके अंदर ये आता है कि वेन डायग्राम में कौन कौन सी बात सही नहीं है, ये हमें देखना है। सबसे पहली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आती है दोस्तों वो ये आती है, यह वैध या अवैध हो सकता है। ये बात इसकी गलत है, ये इनवैलिड यानी कि गलत है, ये सही बात नहीं है। जो वेन डायग्राम है वो ना ही तो वैध हो सकता है और ना ही अवैध हो सकता। तो जहां भी आपको ऑप्शन में ये दिखाई दे कि यह वैध या अवैध हो सकता है, तो इसका मतलब क्या है कि ये गलत चीज़ है वेन डायग्राम से रिलेटेड। और आगे दोस्तों इसमें निरपेक्ष न्याय वाक्य के मानक रूप के दो आधार वाक्यों के लिए परस्पर व्यापक दो वृत्तों की आवश्यकता होती है। अब ये देखिए इसके अंदर कहा है कि जो हम सिलोजिज्म को, जो कैटेगोरियल सिलोजिज्म है उसको डिफाइन करने के लिए हमें दो वृत्त की आवश्यकता होती है, लेकिन नहीं दोस्तों, जहाँ पे वेन डायग्राम की बात आई वहाँ पे हम तीन जो है तीन सर्कल की बात करते हैं, तो ये इसकी बात गलत है। दो की, दो का यूज नहीं करते, हम तीन का यूज करते हैं। तो ये दोनों के दोनों पॉइंट हमारे क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं और मैं दिखाऊंगा आपको आगे, तो उसमें देखना। चलिए मैं ये दिखाई देता हूँ आपको, ये जो क्वेश्चन है ये देखिए दोस्तों, ये रहा। नीचे दिए गए कोटों में से किसमें केवल सही कथन समाविष्ट है, कौन सा कथन सही है वो हमें बताना है। तो इसमें आप देख सकते हैं answer B A B D, यानी कि ए बी और डी ये सही है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेन आरेख तर्कों को आलेखीय रूप से प्रदर्शित करता है। यहाँ पे आप इंग्लिश में देख सकते हैं Venn diagram represent the argument graphically. Option two Venn Venn आरेख हमारी समझ को बढ़ाता है, बिल्कुल सही। Venn diagram can encourage our understanding, बिल्कुल सही। उसके बाद डी वेन आरेख संकेत पद्धति का स्पष्ट तरीका है, Venn diagram is a clear method of notation, ये बात भी बिल्कुल सही है। लेकिन जो ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, वेन आरेख को वैध या अवैध कहा जा सकता है, ये चीज़ गलत है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है और इससे रिलेटेड और भी हम क्वेश्चन इवनिंग को करेंगे। और अब बात आती है दोस्तों वेन डायग्राम से रिलेटेड जो ग्राफिकल तरीके से जो हमारे क्वेश्चन आते हैं इस तरह से, उनको हम किस तरह से करेंगे ये भी हम थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले नीचे कुछ आकृति दी है, उनको हम समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए ए, ए में क्या दिया है कि दो सर्कल हमें यहाँ पे दिख रहे हैं, एक सर्कल दूसरे सर्कल के अंदर है। ए दिया गया आरेख यह दर्शाता है कि एक वर्ग दूसरे में पूर्णतः समाहित है लेकिन मिला जुला नहीं है। अब देखिए हम ये मान लेते हैं, ये मान लिया हमने एक्स और ये मान लिया हमने जेड, ये मान लिया, हाँ जेड मान लिया हमने, ठीक है। जो एक्स है ये जेड के अंदर पूरा का पूरा समाहित है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से मिले जुले हुए नहीं है, ये एक दूसरे में समाहित है। ये चीज़ हमें समझने की जरूरत है, ठीक है। अब हम बी देखते हैं, बी के अंदर देखिए, बी के अंदर इस तरीके से ये हमें दिए हुए हैं, मिले जुले हुए दिए हुए हैं। ये एक दूसरे के अंदर पूरी तरह से समाहित नहीं है लेकिन मिले जुले हुए हैं। ये देखिए दिया गया आरेख यह दर्शाता है कि कोई भी वर्ग एक दूसरे में पूरी तरह समाहित नहीं है लेकिन दोनों, दोनों में कुछ समान सदस्य हैं। अब देखिए इसके अंदर ये मान लेते हैं कि ये ए है और ये हमारा बी है, तो इन दोनों में ये जो चीज़ है दोस्तों ये कॉमन चीज़ है दोनों की, और बिल्कुल पूरी तरह से एक दूसरे में समाहित नहीं है लेकिन कॉमन चीज़ में है। ये चीज़ आगे समझ में। अब देखते हैं, अब इसके अंदर जैसे ये है, इसके अंदर दो जो सर्कल है वो हमारे बिल्कुल अलग दिए हुए हैं, तो इनका मतलब ये है कि इनमें कोई भी सदस्य समान नहीं है, इन दोनों के अंदर कोई भी सिमिलरिटीज नहीं है, कोई भी कॉमन चीज इनमें नहीं है। अब इन्हीं के बेस पे दोस्तों हम क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। अब चलिए दोस्तों इसके बेस पे हम क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं और समझते हैं कि हमारे जो क्वेश्चन है वो किस तरह से होंगे। और एक चीज़ दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि ये जो चीज़ हम दिखा रहे हैं आपको, ये यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो सर्कल यूज कर रहे हैं, लेकिन हमने ऊपर बात की थी कि तीन सर्कल यूज करते हैं, दो सर्कल हम यहाँ पे केवल और केवल आपको समझाने के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। और अभी जो रियल क्वेश्चन आए हैं वो भी आपको दिखाएंगे। अब देखिए इसमें एक छोटा सा एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं जिससे आपकी समझ बढ़ेगी। यहाँ पे हमें दो सर्कल दिए हुए हैं और जैसे A B C E D ये क्या है कि अंग्रेजी पढ़ने वाले हैं और डी ई एफ ये गणित पढ़ने वाले छात्र हैं। अब देखिए इसमें देखते क्या है, उपरोक्त चित्र में हमें क्या दिया हुआ है, केवल अंग्रेजी पढ़ने वाले ए बी सी है। अब देखिए जो छात्र केवल और केवल अंग्रेजी पढ़ते हैं वो कौन से हैं, ए है, बी है और सी है। ये ऐसे स्टूडेंट है जो केवल और केवल अंग्रेजी पढ़ते हैं। और आगे देखते हैं हम इसमें केवल गणित पढ़ने वाले एफ हैं, जो ओनली केवल और केवल गणित यानी कि मैथ पढ़ते हैं वो क्या है दोस्तों, वो एफ है। और उसके बाद में दोनों पढ़ने वाले छात्र कौन से हैं, डी और ई। जो छात्र अंग्रेजी भी पढ़ते हैं और गणित भी पढ़ते हैं वो कौन से हैं, डी और ई छात्र है। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपको ये जो ग्राफ है और ये बातें समझ में आई होगी, क्योंकि इन्हीं इन्हीं के बेस पे हमारे आगे क्वेश्चन होंगे। तो चलिए अब तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं। अब देखिए ये हमारा क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन करके देखते हैं। कौन सी संख्या भारतीय अध्यापकों को दर्शाती है जो वकील भी है, वो हमें देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं भारतीय कौन से है। भारतीय एक है, दो है, तीन है, चार है। उसके बाद में वकील कौन कौन से है, सात है, छह है, तीन है और दो है। उसके बाद में अध्यापक कौन कौन से है, पांच है, छह है, तीन है और चार है। अब हमें क्या देखना है कि भारतीय, सबसे पहले भारतीय होना चाहिए, अध्यापक होना चाहिए और जो वकील भी है, जिनके अंदर तीनों के तीनों गुण हो, जो भारतीय भी हो, वकील भी हो और अध्यापक भी हो। तो ऐसे ऐसी कौन सी संख्या है इसके अंदर, आप बताइए। इसके अंदर हमारी संख्या तीन है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, ये बीच की संख्या है, इनके अंदर तीनों के गुण है, भारतीय भी है, अध्यापक भी है और वकील भी है। तो इस तरीके से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगर क्वेश्चन नंबर एक में ये पूछा जाए कि ऐसी कौन सी संख्या है जो केवल और केवल अध्यापक को प्रदर्शित करती है, तो वो आंसर बताइए दोस्तों, वो क्या होगा। सभी के सभी दोस्तों इसका आंसर देना, मैं समझूंगा, मेरे को पता चलेगा कि आप कितना समझ रहे हैं कि ऐसे कौन से कौन सा नंबर है जो केवल और केवल अध्यापक है। इस क्वेश्चन का दोस्तों आंसर आप सभी बताना, क्वेश्चन नंबर एक का आंसर क्या होगा। अगर इन ऑप्शन में नहीं भी दिया ना तो भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपना आंसर टाइप करना, ठीक है। अभी आंसर एक होगा, सात होगा, पांच होगा, तीन होगा, छह होगा, जो भी होगा वो आप आंसर टाइप करना, जिससे मेरे को पता चले कि आप कितना सीख रहे हैं।
ये दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए और उस क्षेत्र को पहचानिए जो ऐसे युवाओं को दर्शाता है जिनके पास रोजगार तो है पर शिक्षित नहीं है। अब देखिए इसमें क्या कहा है, ऐसे युवाओं को दर्शाता है जिनके पास रोजगार तो है लेकिन शिक्षित नहीं है। पहले हम इस पूरे ग्राफ को देखते हैं। देखिए ये है यूथ यानी कि युवा है हमारे पास, ये पढ़े लिखे हैं और ये है रोजगार है जिनके पास। अब देखिए यूथ कौन कौन से, यूथ में कौन कौन से आते हैं, एक आता है, दो आता है, पाँच आता है, चार आता है। उसके बाद में हमारे पास जैसे पढ़े लिखे कौन कौन से आते हैं, तीन आता है, छः आता है, पाँच आता है, दो आता है। उसके बाद में रोजगार किन किन के पास है, सात आता है, छः आता है, पाँच आता है और चार आता है, इनके पास रोजगार है। अब हमें ये देखना है ऐसे युवा, सबसे पहले हमें युवा देखने हैं, तो ये जो सर्कल है इसमें देखना है युवा जिनके पास रोजगार तो है, यानी कि जो इसमें भी कॉमन और इसमें भी कॉमन हो, इन दो के अंदर कॉमन हो, लेकिन शिक्षित नहीं है, यानी कि जो पढ़े लिखे नहीं है वो हमें देखने हैं ऐसे। तो इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा दोस्तों, आप बताइए इसका क्या आएगा। देखिए इसका आंसर हमारा आएगा चार आएगा। अब देखिए मैंने कहा था कि इसमें और इसमें जो कॉमन है वो चीज़ हमें देखनी है। जो युवा है और रोज़गार है जिसके पास में, लेकिन शिक्षा नहीं है, यानी कि पढ़े लिखे नहीं है, तो जो नंबर चार जो है बी जो ऑप्शन है वो हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा।
N T A U G C NET यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों, आपने ugc net paper first में इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन देखे हुए होंगे जिसमें ऐसे होता है कि सभी कुत्ते स्तनधारी है, कोई बिल्ली कुत्ता नहीं है। इनके बेस पे हमें एक निष्कर्ष निकालना होता है। तो ये जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, ये काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होते हैं और हमें काफ़ी परेशान करते हैं और ये क्वेश्चन दोस्तों हर बार क्वेश्चन पेपर में आते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिल्कुल आसानी से केवल और केवल 10 सेकंड में ये क्वेश्चन किस तरह से आप कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक Old Year क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
दोस्तों ये क्वेश्चन करने से पहले हमें वेन डायग्राम के बारे में पता होना चाहिए। और एक चीज़ और बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है दोस्तों आप काफ़ी तरह से कर सकते हैं, वेन डायग्राम से भी कर सकते हैं और भी कई तरीके हैं उनसे भी कर सकते हैं, लेकिन हम आपको वेन डायग्राम से किस तरह से क्वेश्चन करना वो बताएंगे। तो वेन डायग्राम के बारे में हमने पहले भी वीडियो बनाई है, उसमें भी काफ़ी कुछ बताया वेन डायग्राम के बारे में, और अब और भी काफ़ी कुछ बताने वाले हैं। देखिए जो वेन डायग्राम होता है वो मुख्य रूप से तीन सर्कल होते हैं उसके अंदर, लेकिन हम समझने के लिए दो सर्कल का भी यूज़ करेंगे। देखिए जो वेन डायग्राम होता है वो काफ़ी तरह का हो सकता है। सबसे पहले देखते हैं इसका टाइप वन, यानी कि दो जब हमें सर्कल दिए हुए होते हैं तो उसमें किस तरह का संबंध हो सकता है। ये देखिए पूर्णतः संबंध, पूर्णतः संबंध यानी कि कंप्लीटली रिलेटिव। ये देखिए जो मामा है वो पुरुष है, तो इसके अंदर क्या है कि सभी मामा क्या होते हैं वो पुरुष होते हैं। जो मामा है ना दोस्तों वो क्या है कि कंप्लीटली पुरुष है, चाहे कितने भी मामा हो, किसी भी तरह के मामा हो, वो सारे के सारे पुरुष होते हैं। तो मामा क्या है कि कंप्लीटली रिलेटेड है पुरुष से, लेकिन जो पुरुष है वो कम्प्लीटली रिलेटेड नहीं है मामा से, यानी कि सारे के सारे पुरुष मामा नहीं हो सकते, लेकिन जितने भी मामा है वो हमारे पुरुष होंगे। तो टाइप वन ये हो गया। टाइप टू आता है दोस्तों इसके अंदर कि आंशिक रूप से संबंधित, यानी कि कुछ हद तक रिलेटिव। अब देखिए इसके अंदर इनने दो सर्कल दिए, एक पुरुष का दिया और एक वकील का दिया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कुछ जो पुरुष है वो क्या है, वकील है। और इसमें हम कह सकते हैं कि जो कुछ पुरुष होते हैं वो वकील होते, लेकिन सभी के सभी पुरुष वकील नहीं होते और सभी के सभी वकील जो होते हैं वो पुरुष नहीं होते, क्योंकि वकील है वो लेडीज़ भी हो सकती है।
और तीसरा इसके अंदर यह आता है दोस्तों कि बिल्कुल भी एक दूसरे से रिलेटिव ना हो, उनके अंदर कोई भी रिलेशन ना हो। जैसे यहाँ पे डॉक्टर और वकील, अब देखिए यहाँ पे कुछ लोग दिए इन्होंने, भाई वो डॉक्टर है और वकील है, दोनों के दोनों अलग है। और काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि डॉक्टर और वकील दोनों भी हो सकते, एक आदमी के अंदर दोनों गुण भी हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने दिखाया है कि कुछ व्यक्ति ऐसे जो केवल और केवल डॉक्टर है और कुछ व्यक्ति ऐसे जो केवल और केवल वकील है। तो इस तरह से इनमें कोई भी संबंध नहीं है, तो उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों, हमारे पास अगर तीन सर्कल हो तो उसमें किस तरह का संबंध हो सकता है। और दोस्तों एक बात मैं बता दूं कि ये वीडियो आप पूरा देखना, ध्यान से देखना अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करना है तो। और इसमें मैं आपको लाइव क्वेश्चन भी करके दिखाऊंगा, पीछे जो आ चुके हैं हमारे पेपर के अंदर वो सभी ओल्ड क्वेश्चन आपको करके दिखाऊंगा। अब देखिए तीन के अंदर क्या होता है, जब एक समुच्चय दूसरे से तथा दूसरा तीसरे से संबंधित हो। अब तीन के अंदर हो सकता है एक दूसरे से रिलेटेड और दूसरा तीसरे से। यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले सेकंड है, उसके बाद मिनट और फिर घंटा है। अब हम देख सकते हैं कि जो घंटा होता है दोस्तों, घंटे के अंदर मिनट होती है और मिनट के अंदर सेकंड होती है। जो सेकंड होती है, जितनी भी सेकंड होती है दोस्तों, वो घंटे के अंदर इंक्लूड होती है, और फिर जितनी भी मिनट होती है वो घंटे के अंदर इंक्लूड होती है। लेकिन हम ऐसे नहीं कह, कह सकते कि मिनट के अन-, मिनट सेकंड के अंदर इंक्लूड होता है, नहीं, ये बात हम नहीं कह सकते। जैसे कि अगर हम ये कह दें कि पाँच सेकंड हो गया, पाँच सेकंड में कितनी मिनट होती है, तो हम ये नहीं कह सकते कि कितनी मिनट होगी। हाँ, वैसे साइंटिफिक रूप से निकाले, मैथमेटिकल रूप से निकाले तो वो निकले, वो चीज़ अलग है, लेकिन नॉर्मल भाषा में हम नहीं कह सकते कि सेकंड के अंदर मिनट आती है। तो इस तरह से ये तीनों की तीनों चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड है, लेकिन एक दूसरे में पूरी तरह से समाहित नहीं है। ये चीज़ आपको देखना ज़रूरी है। आगे देखते हैं दोस्तों, तीन पे किस तरह के बन सकते हैं ये तो हमने देख लिया। अब सेकंड किस तरह का हो सकता है, सेकंड में ये हो सकता है कि जो दो चीज़ें होती है वो एक चीज़ के अंदर इंक्लूड हो सकती है। जब दो समुच्चय एक समुच्चय, समुच्चय से पूर्णतः संबंधित हो, यानी कि दो चीज़ें हमारी एक चीज़ के अंदर पूरी रूप से इंक्लूडिंग हो, लेकिन वो जो दोनों के दोनों चीज़ें वो अलग हो। देखिए इसमें हम एक एग्जाम्पल देखते हैं, उससे आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। जैसे मेज़ और कुर्सी दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। कुर्सी है, कुर्सी के ऊपर हम बैठते हैं, मेज़ है, मेज़ के ऊपर हम कुछ सामान रखते हैं। इस तरह से देखा जाए मेज़ और जो कुर्सी है दोनों के दोनों अलग चीज़ है, लेकिन ये दोनों की दोनों चीज़ें क्या है दोस्तों, ये हमारी फर्नीचर के अंदर इंक्लूड होती है, फर्नीचर के अंदर आती है। ठीक है, तो इस तरह से हम इनको कह सकते हैं।
और आगे दोस्तों, आगे हमारा तीसरा तीन नंबर पे, इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर ये है कि दो समुच्चय एक समुच्चय से पूर्णतः संबंधित, संबंधित हो, यानी कि दो चीज़ें एक चीज़ के अंदर पूरी रूप से इंक्लूड हो सकते हैं और वो जो दो चीज़ें हैं वो एक दूसरे से भी रिलेटेड हो सकते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं जैसे स्त्री, माँ, बहन यहाँ पे दिया है। अब देखिए माँ और बहन जो है वो दोनों के दोनों क्या है, औरतें हम कह सकते हैं। और एक जो देखिए एक चीज़ और है कि बहन जो है वो माँ भी हो सकती है और जो माँ है वो बहन भी हो सकती है। जैसे हमारे घर में होता है, जैसे हमारी बुआ है तो वो क्या है, वो माँ भी है और वो बहन भी है। इस तरह से ये दोनों के दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है और ये दोनों के दोनों पूर्ण रूप से क्या है, स्त्री है, कम्प्लीटली स्त्री है, इनको हम ये कहेंगे। इस तरह से इसको समझ सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हमारे पास फोर्थ नंबर पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए फोर, एक मिनट, हाँ फोर नंबर पे। अब देखिए एक समुच्चय दूसरे समुच्चय से पूर्णतः संबंधित हो तथा तीसरा समुच्चय दोनों समुच्चयों से आंशिक रूप से संबंधित हो। अब इसमें देखिए एक चीज़ हो सकती है वो दूसरी चीज़ के अंदर पूरी तरह से इंक्लूड हो, लेकिन तो तीसरी जो चीज़ है उससे कुछ कुछ रिलेटेड हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे खिलाड़ी दिया है, क्रिकेट खिलाड़ी दिया है, विवाहित दिया है। अब देखिए जो क्रिकेट खिलाड़ी है ये क्या होते हैं दोस्तों, क्रिकेट खिलाड़ी चाहे किसी भी कंट्री का हो क्रिकेट खिलाड़ी वो खिलाड़ी ही होगा, सारे के सारे क्रिकेट खिलाड़ी खिलाड़ी के अंदर आते हैं, ये बात हमने देख ली। और यहाँ पे है विवाहित जिनकी शादी हो चुकी है तो वो खिलाड़ी हो सकते हैं और वो क्रिकेट के खिलाड़ी भी हो सकते हैं, यानी कि वो खिलाड़ी भी हो सकते हैं और खिलाड़ी में वो शायद क्रिकेट के खिलाड़ी हो सकते हैं। तो ये कुछ हद तक हम कह सकते कि ये रिलेटेड है, लेकिन पूरी तरह से हम नहीं कह सकते कि विवाहित जो व्यक्ति है या औरत है वो खिलाड़ी या क्रिकेट की खिलाड़ी होगी। ठीक है, अगला देखते हैं टाइप फाइव। इसके अंदर क्या होता है कि तीन जो समुच्चय है, तीन जो सर्कल है, हमारे तीन जो चीज़ें हैं वो एक दूसरे से कुछ कुछ रिलेटेड हो सकती है, पूरी की पूरी रिलेटेड ना हो लेकिन कुछ हद तक रिलेटेड हो सकती है। जैसे यहाँ पे हम देखते हैं कि पुरुष दिया, डॉक्टर दिया, इंजीनियर दिया। अब देखिए यहाँ पे हमने डॉक्टर दिया है, डॉक्टर यानी कि कुछ डॉक्टर क्या है वो पुरुष है और उन्हीं पुरुषों में से कुछ पुरुष क्या है, इंजीनियर है। ठीक है, यहाँ से आई बात समझ में, यानी कि जो डॉक्टर है, डॉक्टर कुछ डॉक्टर पुरुष है और कुछ पुरुष क्या है, इंजीनियर है। तो ये सारी की तीनों की तीनों चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड है। और आगे देखते हैं हमारे पास सिक्स्थ नंबर पे ती, तीनों के तीनों समुच्चय एक दूसरे से आंशिक रूप से संबंधित हो। अब इसमें और इसमें क्या फ़र्क है दोस्तों? इसके अंदर ये है कि जैसे आ, हम तीनों चीज़ मान के चलते हैं कि जो ये यहाँ पे तीन चीज़ दी है, ये हो सकता है इंजीनियर और डॉक्टर के अंदर संबंध ना हो, कुछ इंजीनियर डॉक्टर ना हो, यानी कि कोई भी इंजीनियर डॉक्टर ना हो, ये बात हो सकती है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है कि तीनों के तीनों एक दूसरे से रिलेटेड होंगे ही होंगे, यहाँ पे संभावना है और यहाँ पे होंगे ही होंगे। तो ये देखिए जैसे पुरुष, वकील और लेखक। अब देखिए पुरुष दे दिया, पुरुष लेखक, इन्होंने कहा है कि कुछ पुरुष क्या होते हैं, वो लेखक होते हैं, और यही लेखक, इन्हीं लेखकों में से कुछ वकील होते हैं। तो अब देखिए वकील क्या होंगे, पुरुष भी तो होंगे, और पुरुष क्या होंगे, वो वकील भी होंगे। तो ये तीनों की तीनों चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड होगी ही होगी, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे वेन डायग्राम में बहुत से एग्जाम्पल है। ये दोस्तों आप एक बार देख लेना, सभी देख लेना, क्योंकि अगर मैं सारी चीज़ें कराने लग गया तो ये वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी। और वैसे बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है इसके अंदर, आप ये देख लेना। हाँ, एक ये जैसे उदाहरण ग्यारह देख लेते हैं इसके अंदर, ये है कि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका आपस में कोई लेना देना नहीं होता, बिल्कुल अलग हो सकती है, होती ही होती नहीं है, हो सकती है। ऐसा वेन डायग्राम भी हमारा बन सकता है जिनके अंदर तीनों की तीनों चीज़ें बिल्कुल अलग हो। चलिए दोस्तों अब हम अपना क्वेश्चन करके देखते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन होगा। ये देखिए दोस्तों, ये दिसंबर 2013 में क्वेश्चन आया था और सबसे पहले हम इसका वेन डायग्राम बनाने की कोशिश करेंगे। देखिए इसमें ये कहा है कि आधार वाक्य में क्या कहा है, सभी संत धार्मिक होते हैं। तो सबसे पहले हमने एक संत का सर्कल ड्रॉ कर लिया। उसके बाद सभी के सभी जो संत होते हैं वो दोस्तों क्या होते हैं, धार्मिक होते हैं, ये इसने बात यहाँ पे कह दी। अब इसके बाद जो अगली बात कही है, कुछ ईमानदार लोग संत होते हैं। तो इसका जो है दोस्तों वो वेन डायग्राम इस तरह से बन सकता है। ये देखिए, कुछ ईमानदार लोग संत होते हैं, तो ये हमने ईमानदार लोग, ये ईडी लिख दिया मैंने, ईमानदार लोग, कुछ ईमानदार लोग संत होते हैं। अब देखिए, अब इसके बेस पे हमें आंसर देखना कि आंसर क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे एक एक क्वेश्चन पे, सॉरी एक एक ऑप्शन पे हम बात करके देख लेते हैं कि सभी संत ईमानदार होते हैं, क्या हम ये कह सकते हैं दोस्तों? और एक चीज़ मैं बता दूं कि हमें केवल और केवल क्वेश्चन के अनुसार चलना है दोस्तों। अगर क्वेश्चन में ये कहा जाए ना कि सभी के सभी साधु चोर होते हैं तो वो हमें मानना पड़ेगा। आधार वाक्य, आधार वाक्य हमें देखना है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। आधार वाक्य में अगर ये कहा जाए कि सभी के सभी चोर धार्मिक होते हैं तो वो हमें मानना पड़ेगा, जो भी कह रहा वो हमें मानना पड़ेगा, ठीक है, आधार वाक्य में। तो अब देखिए आधार वाक्य से ही हमारा निष्कर्ष निकलेगा। हम अगला देखते हैं, कुछ संत ईमानदार होते हैं।
तो ये भी हम पूरी तरह से सही नहीं कह सकते, आंशिक रूप से इसको सही कह सकते हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं कि इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें हमें जो डेफिनेट तरीके से पता हो दोस्तों वही चीज़ हमें डिक्लेयर करनी है, वही उसका आंसर आएगा। ये नहीं कह सकते कि संभावना वाला जो आंसर है वो हम नहीं देंगे। अब देखिए ऑप्शन नंबर सी है, कुछ ईमानदार लोग धार्मिक है। अब ये बात हमें सोचना ज़रूरी है, इस पे ध्यान दीजिए कि कुछ ईमानदार लोग धार्मिक है। अब ये देखिए, ये जो हमने ड्रॉ किया था यहाँ पे, ये तीन सर्कल किए थे, ये देखिए कुछ ईमान, ये देखिए ईमानदार लोग हैं और ये धार्मिक का सर्कल है। तो ईमानदार और धार्मिक में ये देखिए ये जो पोर्शन है दोस्तों ये कॉमन आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, कुछ ईमानदार लोग हैं वो क्या होते हैं, धार्मिक होते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं आप। और आगे हम और क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं, उनसे आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। एक बार में किसी को अच्छे से समझ में शायद ना आए। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर हमारा दिसंबर 2014 में आया था। इसमें देखिए आधार वाक्य, सभी कुत्ते स्तनधारी है। तो सबसे पहले हम कुत्ते लिख लेते हैं, यहाँ पे हमने कुत्ते लिख लिए, और स्तनधारी यानी कि जो दूध पिलाते हैं अपने बच्चों को, तो ये लिख लिए हमने स्तनधारी, यहाँ पे ये हमने एस लिख लिया। और एक बात फिर दोबारा मैं कह रहा हूँ कि हमें केवल इनके आधार वाक्य के अनुसार चलना है, रियल लाइफ में क्या होता है वो हमें कुछ नहीं देखना। ये लिख लिया। अब उसके बाद कोई बिल्ली कुत्ता नहीं है, कोई भी बिल्ली जो है वो कुत्ता नहीं है, तो ये हमने बिल्ली लिख ली दोस्तों, ये हमने बिल्ली लिख ली और ये हमारा कुत्ता हो गया। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है, ये जो हमारा ग्राफ है दो तरीके से बन सकता है दोस्तों, दोनों मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। ये देखिए एक तो हमारा ये बन, चलिए मैं आपको दोबारा बना के दिखा देता हूँ। जैसे सबसे पहले हमने कुत्ता लिखा और फिर हमने स्तनधारी लिखा, ये एस लिख दिया, और फिर हमने ये बिल्ली लिख दी यहाँ पे, ठीक है। एक तो ये बन सकता है हमारा, और दूसरा जो है वो किस तरह से बन सकता है, वो ऐसे बन सकता है जैसे ये हमने कुत्ता लिख दिया, ये हमने बिल्ली लिख दी और ये हमने स्तनधारी लिख दिया। ये ग्राफ भी इसका बन सकता है क्योंकि इसने एक बात कही है कि सभी कुत्ते स्तनधारी है। ये कुत्ते, ये सारे के सारे स्तनधारी यहाँ पे हमने लिख दिए, और इसमें भी हमने लिख दिया कि सभी जो कुत्ते वो स्तनधारी है, ये लिख दिया। अब आगे है कि कोई बिल्ली कुत्ता नहीं है, तो इसमें देखिए यहाँ भी कोई भी बिल्ली कुत्ता नहीं है, वो हमने अलग लिख दी ये चीज़, और यहाँ भी कोई भी बिल्ली कुत्ता नहीं है। लेकिन हमें ये नहीं पता कि जो बिल्ली है वो स्तनधारी है या नहीं है, ये हम संभावना लगा रहे हैं कि ये इस तरह भी ग्राफ बन सकता है और ये इस तरह भी ग्राफ बन सकता है। तो ये दोनों ग्राफ हमने एक बार ड्रॉ करके देख लिए।
अब देखते हैं जो हमारे निष्कर्ष है, निष्कर्ष में ऐसा कौन सा निष्कर्ष है जो बिल्कुल सौ परसेंट सही होगा। ठीक है, हमें निष्कर्ष वही देना होता है जो सौ परसेंट सही हो। अब देखिए इसमें देखते हैं, कोई बिल्ली स्तनधारी नहीं है। अब देखिए कोई बिल्ली स्तनधारी नहीं है तो ये हम अच्छे तरीके से नहीं कह सकते दोस्तों, क्योंकि हमने अभी यहाँ पे दो ग्राफ बना के देखे। अगर ग्राफ ए की बात करें तो इसमें कह सकते भी कोई भी बिल्ली है वो स्तनधारी नहीं है, लेकिन इसके अंदर जो हमारे आधार वाक्य है इसके अंदर बिल्ली और स्तनधारी है उसके अंदर डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं दिखाया गया, तो हम अच्छे तरीके से कोई डिसीजन नहीं ले सकते। हाँ हम संभावना लगा सकते हैं भाई हाँ ऐसा हो सकता है भाई कोई भी बिल्ली है वो स्तनधारी नहीं है, लेकिन हमें संभावनाओं पे नहीं चलना, हमें सौ परसेंट जो आंसर मिले उसी को राइट करना है। अब आगे देखते हैं, कुछ बिल्ली स्तनधारी है। अब देखिए कुछ बिल्ली स्तनधारी है तो वो यहाँ से बन सकता है दोस्तों, कुछ बिल्ली स्तनधारी है, लेकिन अब बात फिर आ रही है कि हमें संभावनाओं पे नहीं चलना। अगली बात आती है कोई बिल्ली कुत्ता नहीं है। अब ये देखिए ये बिल्कुल सही बात है दोस्तों, ये सौ परसेंट बात सही है, क्योंकि इसने ये कहा है कि कोई बिल्ली कुत्ता नहीं है और यहाँ पे कोई कुत्ता बिल्ली नहीं है, तो दोनों की दोनों जो बात है वो बिल्कुल सेम है, एक दूसरे से थोड़ी सी ऊट पटांग तो है, यानी कि यहाँ पे इन्होंने बिल्ली कुत्ता नहीं कह दिया और यहाँ पे कुत्ता बिल्ली नहीं है, तो बात तो एक ही है दोस्तों, जो शब्द है वो आगे पीछे कर दिए। तो ऑप्शन नंबर जो थ्री है दोस्तों वो अपना सही हो सकता है, एक इस पे टिक कर लेते हैं। उसके बाद में कोई भी कुत्ता गैर स्तनधारी नहीं है, इसका मतलब ये है कि को हमारे पास ऐसा कोई भी कुत्ता नहीं है जो दूध ना पिलाता हो, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे दे दिया सभी कुत्ते स्तनधारी है, तो यहाँ से इसका क्या अर्थ निकलता है कि कोई कुत्ता गैर स्तनधारी नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों थ्री और फोर, यानी कि इसका सी जो आंसर है दोस्तों वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आती तो आप हमें व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें हम आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं, कोई भी बात आपको समझ में ना आए तो। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं, उससे आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ये हमारा जून जुलाई 2016 में आया था। ये क्वेश्चन आप करके देखना दोस्तों, मैं आगे और क्वेश्चन करवा देता हूँ, जैसे जो हमारे 2017 में या 18 में जो क्वेश्चन आए वो करके मैं दिखा देता हूँ आपको। ये हमारा अगस्त, हाँ ये क्वेश्चन हमारे लिए करना ज़रूरी है दोस्तों। ये देखिए अगस्त 2016 के अंदर ये क्वेश्चन आया था और यही क्वेश्चन हमारा ये देखिए नवंबर 2017 के अंदर आया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं नवंबर 2017 में सभी चमगादड़ स्तनपायी होते, कोई भी पक्षी चमगादड़ नहीं होता, ये है। और यहाँ पे ये देखिए अगस्त 2016 में भी यही बात कही गई है, सभी चमगादड़ स्तनपायी होते, पक्षियाँ चमगादड़ नहीं होते। तो बात सेम है दोस्तों, क्वेश्चन एक है लेकिन अलग अलग ईयर में दिए हुए हैं। तो आप देख सकते हैं कि डिट्टो कॉपी क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं क्वेश्चन पेपर के अंदर, लेकिन आपने शायद आज तक ये बात नोट नहीं की होगी। तो आज से ये बात नोट करके चलिए दोस्तों, आपके लिए ओल्ड पेपर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उनमें से बहुत क्वेश्चन डिट्टो कॉपी रिपीट होते हैं। चलिए <clears throat> अब हम ये क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। इसमें देखिए, इसमें क्या कहा है कि सभी चमगादड़ स्तनपायी होते हैं, और स्तनपायी का ये अभी हमने ये किया था, ये देखिए कुत्ते वाला भी किया था, तो स्तनपायी से तीन क्वेश्चन हमारे अभी तक आ चुके हैं, आगे भी इनके आने की संभावना है, तो एक बार फिर ये कर लेते हैं। अब देखिए इसके अंदर ये कहा है, क्या कहा है, सभी चमगादड़ स्तनपायी होते हैं। तो ये हमने कहा कि सभी चमगादड़, सबसे पहले हमने चमगादड़ सी, चमगादड़ को सी से ड्रॉ कर लिया, सभी चमगादड़ स्तनपायी होते हैं, ये हमने स्तनपायी यानी कि एस ड्रॉ कर लिया, और ये जो ग्राफ है दोस्तों, ग्राफ नंबर एक हमारा बन गया। अब अगली बात आती है, पक्षियाँ चमगादड़ नहीं होते। अब पक्षी, पक्षी हमने यहाँ पे, अब देखिए पक्षियाँ वो चमगादड़ नहीं होते, तो इसके, इसका ये बन सकता है दोस्तों, ये बन सकता है, ये हमने लिख दिया पक्षी पी, पक्षी है वो चमगादड़ नहीं होते। एक तो इसका ये बन सकता है दोस्तों ग्राफ, दूसरा ग्राफ इसका क्या बन सकता है, इसका ग्राफ दूसरा ये बन सकता है, ये हमने चमगादड़ लिखा यहाँ पे, और फिर ये हमने स्तनपायी लिख दिया यहाँ पे एस स्तनपायी, और यहाँ पे हम पक्षी लिख सकते हैं। तो ये भी यही बात कह रहा है दोस्तों, चमगादड़ और पक्षी इन दोनों का कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि सब पक्षियाँ चमगादड़ नहीं होते, तो चमगादड़ और पक्षी को हमने बिल्कुल अलग कर दिया, और ये जो ग्राफ नंबर एक है इसमें भी चमगादड़ और पक्षी को हमने अलग कर दिया बिल्कुल। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई रिलेशन इनके अंदर नहीं है, लेकिन पक्षी और स्तनपायी इनके अंदर रिलेशन में भी शायद हो सकता है, हमें पता नहीं है। ये बात इन्होंने यहाँ पे क्लियर नहीं की, स्तनपायी और चमगादड़ के बारे में क्लियर बात इन्होंने नहीं की है। और इसका जो दूसरा है ये ऐसे भी हो सकता है स्तनपायी और पक्षी के बीच में। अब देखिए, अब हम इसका आंसर ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, पक्षियाँ स्तनपायी नहीं होते। अब देखिए, पक्षियाँ जो है स्तनपायी नहीं होते, ये बात हम नहीं कह सकते दोस्तों, होते हैं नहीं होते ये हम सौ परसेंट नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने दोनों तरह के ग्राफ बनाए हैं। इस ग्राफ के अंदर कुछ पक्षी स्तनपायी हो सकते हैं और इसमें कोई भी पक्षी स्तनपायी नहीं हो सकता, तो हम सौ परसेंट तरीके से नहीं कह सकते कि क्या सही होगा क्या गलत होगा। अब हम अगला देखते हैं, चमगादड़ पक्षी नहीं होते। ये बात बिल्कुल 100% राइट है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने कहा है कि पक्षी या चमगादड़ नहीं होते, तो इसका मतलब यह है कि चमगादड़ है वो भी पक्षी नहीं होते। यहाँ पे ये जो बीज ऑप्शन है दोस्तों ये 100% एक्यूरेट बात कह रहा है। तो एक तो ये बी एक बार मान लेते हुए बी इसका सही होगा। अब देखते हैं अगला, सभी स्तनपायी चमगादड़ होते हैं। अब ये देखिए, ये बात भी हम 100% सही नहीं कह सकते क्योंकि स्तनपायी और चमगादड़ के बारे में हमने यहाँ पे कुछ नहीं पढ़ा, इन्होंने यहाँ पे कुछ अच्छे तरीके से नहीं बताया। हम कितना है कि वो ये संभावना लगा सकते हैं, लेकिन संभावना इस तरह के क्वेश्चन में नहीं चलती, तो सी है वो हम नहीं कह सकते। अब ऑप्शन नंबर डी आता है, कुछ स्तनपायी चमगादड़ होते हैं। <clears throat> अब देखिए ये बात ध्यान देने वाली है कि कुछ स्तनपायी, अब ये देखिए ये स्तनपायी है, ये जो सर्कल है हमारा, कुछ स्तनपायी चमगादड़ होते हैं, तो ये बात इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हमने ये देखा कि सारे के सारे जो चमगादड़ है वो स्तनपायी होते हैं, तो इसका उल्टा क्या होगा कि कुछ स्तनपायी जो होते हैं वो चमगादड़ होते हैं। इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान देके समझना और आपको बिल्कुल आसानी से बात समझ में आ जाएगी। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों बी और डी, यानी कि ऑप्शन नंबर 2 इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं आप। और <clears throat> अब क्या करते हैं, अब हम अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आप खुद करना और क्वेश्चन नंबर उनतीस, ट्वेंटी नाइन का आंसर आप मेरे को सभी बताना कमेंट बॉक्स के ज़रिए कि इसका आंसर क्या आएगा। ये क्वेश्चन मैंने आपको अभी कर, करवाया है, ठीक है, ये क्वेश्चन आप करके बताना मेरे को। और चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं। ये क्वेश्चन हमारा दिसंबर 2018 के अंदर आया है। ये देखिए इन्होंने कहा है कि सम फ्लावर आर रेड। तो सबसे पहले हम इसका जो ग्राफ है वो ड्रॉ कर लेते हैं। सम फ्लावर यानी कि सबसे पहले हम कुछ फ्लावर रेड है, ये हमने एक मिनट रुकिए इसका बड़ा ड्रॉ करते हैं। ये हमने फ्लावर, ये एफ लिख लिया, ये फ्लावर है। सम फ्लावर आर रेड, ये हमने रेड लिख लिया, ये रेड इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद में all roses are flower, all roses ये बात कर रहे हैं सभी के सभी रोज हैं वो हमारे फ्लावर है। आर एस लिख लिया मैंने, रोजेज को फ्लावर लिख लिया। अब आगे इसका जो कंक्लूजन है वो देखते हैं क्या है। इसने कहा कि ऑप्शन नंबर 1 जो दिया है सम रोजेज आर रेड, तो ये बात हम 100% सही नहीं कह सकते दोस्तों कि जो हमारे रोजेज है कुछ रोजेज वो रेड होंगे, ये बात हम नहीं कह सकते, 100% तरीके से नहीं कह सकते।
अगली है दोस्तों some red things are flower, ये कह रहा है कि कुछ लाल वस्तुएं फ्लावर होती है। ये बात इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हमने पत-, पढ़ा है कि सम फ्लावर आर रेड, यानी कि कुछ फ्लावर, कुछ फूल जो होते हैं वो हमारे लाल होते हैं। और ऑप्शन नंबर टू में इसने कहा है कि सम रेड, कुछ लाल चीज़ें हमारी फूल होती है, तो ये इसकी बात बिल्कुल सौ परसेंट राइट होगी। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, सॉरी अगला option, some flower are roses. Some flower, ये देखिए सम फ्लावर और रोजेज, ये बात भी इसकी सौ परसेंट सही होंगी, क्योंकि इसने यहाँ पे कहा है कि ऑल रोजेज, सारे के सारे जो रोज़ है, गुलाब के फूल है, वो हमारे क्या होंगे, फ्लावर होंगे। तो इसका मतलब ये है कि कुछ जो फ्लावर है वो हमारे रेड, सॉरी कुछ जो फ्लावर है हमारे वो गुलाब के फूल होंगे। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर थ्री है ये भी हमारा सही हो जाएगा। अब अगला देखते हैं ऑल रोजेज आर रेड, ये बात हम बिल्कुल नहीं कह सकते दोस्तों, ऑल रोजेज आर रेड नहीं कह सकते, क्योंकि हमने यहाँ पे रेड और रोजेज का अच्छे से डिफाइन नहीं किया हुआ है इन्होंने। हाँ, इसमें हम संभावना लगा सकते हैं लेकिन संभावना नहीं चलेगी। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हमारा ए हो जाएगा, बी एंड सी ओनली इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
N T A U G C net यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम पेपर फर्स्ट logical reasoning में एक नया टॉपिक करने वाले हैं जो अभी रिसेंटली ऐड हुआ है, भारतीय दर्शन शास्त्र में से प्रमाण। अब देखिए प्रमाण में से कई तरह के क्वेश्चन आए हैं और इनमें जो टॉपिक है वो जैसे प्रत्यक्ष हो गया, अनुमान हो गया, उपमान हो गया, शब्द, अर्थापत्ति, अनुपलब्धि या अभाव है। ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना। सबसे पहले हम भारतीय दर्शन शास्त्र में प्रमाण की बात करते हैं, प्रमाण होता क्या है, उसके बाद में प्रमाण से रिलेटेड जो भी हमारे टॉपिक है वो सभी करेंगे। देखिए प्रमाण क्या होता है, प्रमाण उसे कहते हैं जो सत्य ज्ञान प्राप्त करने में सहायता करे, जिससे हमें ये पता चले कि हाँ ये चीज़ अब बिल्कुल रियलिटी है। और प्रमाण को अगर इंग्लिश में कहें तो एज ए प्रूफ हम कह सकते हैं, किसी भी चीज़ का प्रूफ होना जिससे हमें सही से पता चल सके ये बात इस तरह थी और ये चीज़ इस तरह से है। तो प्रमाण का मतलब मोटा मोटा देखा जाए तो ये होता है।
और प्रमाण के अंदर प्रमाण को सिद्ध करने के लिए, उसको सही तरीके से डिफाइन करने के लिए कई चीज़ों का हम यूज़ करते हैं। उसके अंदर सब टॉपिक आ जाते हैं, जैसे प्रत्यक्ष हो गया, अनुमान हो गया, उपमान हो गया, शब्द हो गया, अर्थापत्ति हो गया, अनुपलब्धि या अभाव हो गया। तो इन सभी के बारे में भी हम पढ़ेंगे। यहाँ यहाँ पे हमने हिंदी में दिया हुआ है, ये आप बिल्कुल आसानी से पढ़ सकते हैं। अगर आप नोट्स बनाना चाहें तो बना सकते हैं। और अब देखते दोस्तों, सबसे पहला जो टॉपिक आता है हमारा वो आता है प्रत्यक्ष। अब देखिए प्रत्यक्ष, देखिए आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती। इस तरह से हमने आम बोलचाल की भाषा में सुना है। प्रत्यक्ष होता है दोस्तों एकदम हमारी आंखों के सामने बिल्कुल क्लियर कट कोई बात हो वो हमें दिखाई दे जाए, उसके अंदर किसी भी तरह की छुपी हुई बात ना हो। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, मुख्य रूप से क्या होता है, इसके अंदर हम अपनी आत्मा, मन और इंद्री यानी कि जो सेंस होती है हमारे शरीर के अंदर, उनके द्वारा किसी चीज़ को जानना, उसे समझना, वो क्या होता है, प्रत्यक्ष होता है। जैसे कि मान के चलते हैं कि हमारे सामने आग जल रही है, ये देखिए जैसे हमारे सामने कहीं पे आग जल रही है इस तरीके से, तो ये हमें बिल्कुल साफ-साफ तरीके से दिख रहा है भाई वो आग जल रही है, उसके अंदर किसी भी तरह की कोई बात छिपी हुई नहीं है। हम एकदम से एक सेकंड में समझ जाएंगे कि वो आग जल रही है। इस तरीके से यानी कि हमारे सामने प्रत्यक्ष प्रमाण हो। और जैसे कि किसी को चोट लगी हुई हो तो हम उसको देख ले, उसे खून बहता हुआ देख ले, तो वो क्या होगा कि वो हमारे सामने प्रत्यक्ष प्रमाण होगा। और किसी की जैसे हड्डी टूट गई हो, हाथ कट गया हो, उंगली कट गई हो, तो वो एक हम उसे देख लेते तो वो प्रत्यक्ष हमारे सामने प्रमाण होता है। दूसरी तरफ अगर कोई हमें आके ये कह दे भाई उसे तो ना चोट लग गई और उसको उसका जैसे कि हड्डी टूट गई, तो वो एक प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं है दोस्तों। वो हमें क्या है कि हम हमें कोई बता रहा है, हम उसकी बातों पे केवल और केवल विश्वास कर सकते हैं, और वो विश्वास हम उस पर उतना करेंगे, अगला व्यक्ति देखना पड़ेगा वो कितना विश्वास योग्य है। तो वो प्रत्यक्ष नहीं होता हमारे सामने। प्रत्यक्ष वो होता है जो हमारी आंखों के सामने, हमारी सेंस के सामने जो हो, उसे हम प्रत्यक्ष प्रमाण कहेंगे। और यहाँ पे आप हिंदी में पढ़ सकते हैं, पूरी बातें हमने दी हुई है। अब देखिए आगे है हमारा दोस्तों, आगे है अनुमान। अनुमान जैसे कि जैसे नाम से ही पता चल रहा है, हमें अनुमान लगाना, हमें अंदाज़ा लगाना किसी चीज़ के बारे में। इसे अब देखिए इसके अंदर अनुमान के अंदर क्या होता है कि ऐसी कोई चीज़ जिसका हमें डायरेक्ट रूप से पता नहीं चल रहा हो, जिसका प्रत्यक्ष रूप से हमें कुछ पता नहीं चल रहा हो, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, अनुमान लगाएंगे, भाई हाँ ये हो सकता है, ये हो सकता है। वहाँ पे हम अपनी जो थिंकिंग है वो दौड़ाएंगे कि क्या क्या हो सकता है, संभावनाएं वहाँ पे देखेंगे। अब देखिए जैसे यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये धुआं है, यहाँ पे इतना धुआं है ब्लैक ब्लैक।
तो यहाँ पे हम, हमें नहीं पता कि यहाँ पे आग जल रही है या पटाखों का धुआं है या फिर आर्टिफिशियल कोई धुआं है, यहाँ पे किस तरह का धुआं है ये हम नहीं कह सकते। हम अंदाज़ा लगा सकते कि हाँ यहाँ पे आग लगी हुई होगी, हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, अनुमान यहाँ पे लगा सकते हैं, लेकिन सौ परसेंट नहीं कह सकते कि यहाँ पे क्या चीज़ है। देखिए यहाँ पे होने को कुछ भी हो सकता है, जैसे कि किसी मशीन के द्वारा ये धुआं छोड़ा गया हो, या फिर यहाँ पे आग लगी हो, और या फिर यहाँ पे पटाखे जलाए गए हो, तो कुछ भी यहाँ पे हो सकता है। हम केवल और केवल अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद है दोस्तों, उसके बाद मैं बताऊं आपको, उसके बाद है उपमान। उपमान का मतलब होता है दोस्तों एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कंपैरिजन करके कुछ अर्थ निकालना निकालना समझना, ठीक है। देखिए इसके अंदर क्या होता है, जैसे कि किसी भी वस्तु को हम दूसरी वस्तु से कंपेयर करते हैं और फिर अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं तो उसे हम उपमान कहते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल दो हम, जैसे नील गाय हैं। अब जैसे मान के चलिए मैं आपको बताऊं या कि कोई और किसी को बताए कि मैंने आज एक नील गाय देखी और वो तो बहुत भाग रही थी, तो दूसरा व्यक्ति है वो सोचेगा यार नील गाय कैसी होती है, तो वो पहले वाला व्यक्ति बताएगा भाई जो नील गाय होती है वो गाय के जैसी होती है, उसके भी चार टांगे होती है और गाय जैसा शरीर होता है उसका, यानी कि वो उसके साथ कंपैरिजन करके वो नील गाय के बारे में बता रहा है कि नील गाय कैसी होती है, दोनों का कंपैरिजन कर रहा है और सिमिलरिटीज़ उनके अंदर जो समानताएं हैं वो बता के उसे समझाने की कोशिश कर रहा है। तो जहाँ पे कंपैरिजन करके कोई बात समझाई जाए उसे हम कहते हैं उपमान कहते हैं। और दोस्तों यहाँ पे इंग्लिश हिंदी में आप देख लेना, क्योंकि कई बार हम हिंदी हिंदी में कंफ्यूज हो जाते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है हमारे पास शब्द। अब देखिए सब शब्द प्रमाण के अंदर क्या होता है दोस्तों, और इसे वर्बल टेस्टनॉमी भी कहते हैं। अब देखिए शब्द प्रमाण के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम किसी के कहे गए शब्दों पे ही विश्वास करते हैं, हमें प्रत्यक्ष रूप से नहीं पता होता, हम अनुमान भी नहीं लगा सकते वहाँ पे, और प्रत्यक्ष रूप से भी हमें नहीं पता होता, और उसे हम टेस्ट भी नहीं कर सकते। हम केवल और केवल जो व्यक्ति जो बात कह रहा है उसी पे हमें विश्वास करना होता है। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, एक एग्जाम्पल दे के मैं आपको समझाता हूँ, आप हिंदी में यहाँ पे पढ़ लेना, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। देखिए अगर कोई वैज्ञानिक आके हमें ये कहे कि चांद और पृथ्वी के बीच की दूरी इतनी है, तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर इन दोनों के बीच की दूरी है, तो ये क्या है दोस्तों, ये हमें विश्वास करना होगा वैज्ञानिक की बातों पे। हम खुद वो तो नहीं है ना कि हम इसकी डिस्टेंस मापने चले कि कितनी है, कम है, ज़्यादा है, क्या है, और ना ही हम प्रत्यक्ष रूप से देख सकते कि चांद और पृथ्वी के अंदर कितनी दूरी है, हम नहीं देख।
इसके अंदर प्रत्यक्ष भी नहीं है, यानी कि डायरेक्ट रूप से हम नहीं देख सकते कि दोनों के अंदर कितनी डिस्टेंस है, ना ही हम इनके अंदर अनुमान लगा सकते और ना ही इसके अंदर उपमान यानी कि कंपैरिजन कर सकते। इसके अंदर क्या है कि जो वैज्ञानिक ने कह दिया उस पर हम विश्वास कर सकते हैं। तो ये होता है हमारे पास शब्द प्रमाण, यानी कि जो व्यक्ति, यानी कि कोई व्यक्ति कुछ बात कर रहा है तो उस पर विश्वास कर लेना। जैसे कि हमने देखा होगा कि अपने आप में बाबा जो लोग बनते हैं वो कहते कि भगवान ऐसा होता है, ये करने से ये होता है, ये करने से वो होता है। हम क्या करते हैं कि उनकी बातों पे विश्वास कर लेते हैं। हमें डायरेक्ट रूप से नहीं पता होता कि सच्चाई क्या है, झूठ क्या है, कैसे है। हम केवल और केवल उनकी बातों पे विश्वास कर लेते हैं, तो उसे कहते हैं शब्द प्रमाण कहते हैं। और नंबर फाइव पे आता है दोस्तों अर्थापत्ति। अब देखिए अर्थापत्ति का क्या मतलब होता है कि जैसे कोई किसी ने कोई बात कह दी, उसकी बातों से हम कुछ अर्थ निकाले तो उसे हम कहेंगे अर्थापत्ति, यानी कि अर्थ के द्वारा जो प्राप्ति होती है हमें ज्ञान की, उसे हम अर्थापत्ति कहते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, जैसे हम मान के चलते हैं कि एक व्यक्ति है देवव्रत, देवव्रत हमने मान, नाम मान लिया इसका, भाई देवव्रत दिन में भोजन नहीं करता लेकिन फिर भी वह मोटा है। अब देखिए जैसे देवव्रत के बारे में मैं आपको एक लाइन कह दूं कि देवव्रत दिन में कुछ भी नहीं खाता फिर भी खूब मोटा है। अब देखिए इसके अंदर क्या होगा, इस वाक्य में न खाना तथा फिर मोटा होना, इन दोनों कथनों में समन्वय की उत्पत्ति नहीं होती। यानी कि न, अब देखिए हम ये कह दें कि कोई व्यक्ति है वो कुछ भी नहीं खाता और फिर भी मोटा है, तो दोनों की दोनों जो बातें वो फि-, फिट नहीं बैठ रही। तो यहाँ पे हम क्या अर्थ निकाल सकते हैं कि इसने कहा है जो देवव्रत दिन में, यानी कि जो डे है, डे में भोजन नहीं करता लेकिन फिर भी वो मोटा है, तो यहाँ से क्या अर्थ निकल रहा है, यहाँ से ये अर्थ निकल रहा है कि जो देवव्रत है वो नाइट को भोजन करता होगा, रात को बहुत कुछ खाता होगा। यहाँ से हम अपनी तरह से एक आंसर निकाल लेते हैं, उससे हमें पता चल रहा है कि अगर ये इंसान दिन में भोजन नहीं करता तो उसका मतलब सीधी सी बात यह है कि ये रात को खाना खाता होगा, इसलिए ये मोटा है। तो इस तरीके से यानी कि अर्थ जो निकालते हैं हम उसे हम कहते हैं अर्थापत्ति कहते हैं, ठीक है। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे है हमारा लास्ट अनुपलब्धि या अभाव। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, जैसे नाम से ही हमें पता चल रहा अनुपलब्धि या अभाव, यानी कि किसी चीज़ के अभाव होने से, किसी चीज़ की कमी होने से हमें कुछ ज्ञान प्राप्त हो, उसे हम कहते हैं अनुपलब्धि या अभाव कहते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको एक समझा, एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ।
जैसे कि हम मान के चलते हैं कि टी-, हमें पता चलता है कि हमारे टीचर के पास पैसे नहीं हैं, हमारे टीचर के पास क्या है, पैसे नहीं हैं। हमें ये पता चलता है, उनके अभाव के बारे में पता चलता है कि उनके पास पैसों का अभाव है, इतनी बात हमें पता चल गई। तो इससे क्या है कि इससे हम कई और चीज़ें निकाल सकते हैं, कई और अर्थ निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर इनके पास पैसे नहीं हैं तो इसीलिए स्ट्रेस में रहते हैं, इसीलिए हमें अच्छे से नहीं पढ़ा पाते और इसीलिए इनका ज़्यादातर लोगों के साथ झगड़ा होता है। तो एक चीज़ का अभाव का हमें पता चला और उस अभाव से हम कोई अर्थ निकाले या कुछ और समझे तो उसे हम क्या कहेंगे, अभाव या फिर अनुपलब्धि प्रमाण कहेंगे। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे मुख्य रूप से छह तरह के प्रमाण, इनमें से क्वेश्चन आए हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
N T A U G C NET यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम logical reasoning के अंदर कुछ और नए टॉपिक करने वाले हैं, जैसे कि अनुमान, व्याप्ति, हेत्वाभास, इनके बारे में हम बात करने वाले हैं। और इनमें भी कई टॉपिक आएंगे, जैसे कि अनुमान के अवयव क्या होते हैं, अनुमान के कितने प्रकार होते हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। वैसे तो हमने इसके ऊपर एक पहले भी वीडियो बनाई है, प्रमाण, अनुमान, उपमेय, शब्द वगैरह के बारे में, उन सभी के बारे में वीडियो बनाई, आप वो वीडियो देख सकते हैं। लेकिन कुछ और टॉपिक हमारे रह गए थे तो वो सभी के सभी टॉपिक आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। इनमें से क्वेश्चन आने की काफ़ी संभावना है दोस्तों, क्योंकि ये टॉपिक हमारे अभी रिसेंटली ऐड हुए हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना, ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक Old Year क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
दोस्तों अब हम बात करते हैं सबसे पहले अनुमान क्या होता है।
देखिए, जैसा नाम से ही हमें पता चल रहा है, अनुमान मतलब यानी कि किसी भी चीज़ का गैस करना, हमें अनुमान लगाना भी ये चीज़ क्या हो सकती है, अनुमान लगा के किसी फाइनल रिजल्ट पे जाना, ये कहलाता है अनुमान या इन्फ्रेंस कहलाता है। अब अब देखिए एक उदाहरण लेके चलते हैं हम, जैसे कि किसी पर्वत पे, किसी पहाड़ के ऊपर धुआं उठ रहा है तो वहाँ पे हम अनुमान लगा सकते हैं कि वहाँ पे क्या हो सकती है, वहाँ आग लगी हुई हो, तो अनुमान लगाना इस तरह से। देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे धुआं उठ रहा है तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पे आग लगी हुई होगी। और इसके इसके बारे में मैंने एक जो पहली वीडियो थी उसमें भी अच्छे से बताया, आप चाहे तो वो हमारी वीडियो देख सकते हैं। और अनुमान के बारे में यहाँ पे भी हमने हिंदी में लिखा हुआ है बहुत कुछ, यहाँ से आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें वही है जो मैं आपको उदाहरण में बता रहा हूँ। और अब देखिए दोस्तों, अनुमान के पांच अवयव होते हैं, पांच एलिमेंट हम कह सकते हैं। पहला है प्रतिज्ञा। प्रतिज्ञा का मतलब क्या होता है, अर्थात जो बात सिद्ध करनी हो उसका कथन, यानी कि कोई भी बात हमें प्रूव करनी हो तो उसे किस तरह से प्रूव प्रूव करना है, क्या कथन है, क्या स्टेटमेंट है, उसे हम कहते हैं प्रतिज्ञा कहते हैं। उदाहरण के लिए पर्वत के उस पार आग है, ठीक है, जैसे कि हम कहें कि जो पहाड़ है, पहाड़ के उस ओर आग लगी हुई है या उस ओर धुआं है, इस तरह से हम कोई बात कहें उसे सिद्ध करने के लिए तो उसे हम कहेंगे प्रतिज्ञा कहेंगे। और उसके बाद आता है दोस्तों हेतु। अब देखिए हेतु में क्या होता है, क्यों ऐसा अनुमान किया जाता है, इसका कारण, यानी कि हम जैसे अनुमान लगा रहे हैं कि वहाँ पे आग लगी हुई है, तो आग लगी हुई है ये अनुमान लगा रहे हैं, क्यों लगा ले, क्यों लगा रहे हैं, इसका क्या रीज़न है, तो उसे हम कहेंगे हेतु। यानी कि उदाहरण के लिए देखें, क्योंकि वहाँ पर धुआं है, वहाँ पे आग क्यों है, क्योंकि वहाँ पे धुआं है, रीज़न हम दे रहे हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, हेतु कहेंगे। उसके बाद है उदाहरण। उदाहरण जैसे कि, उदाहरण का मतलब उदाहरण एग्जाम्पल, जैसे कि जहाँ जहाँ धुआं होता है वहाँ वहाँ आग होती है, जैसे चूल्हे में जहाँ जहाँ आग नहीं होती वहाँ वहाँ धुआं नहीं हो सकता। तो ये चीज़ है, यानी कि हमने एक चीज़ समझी तो हम क्या कहेंगे, हम उदाहरण देंगे। अगर हमने कोई चीज़ अच्छे से समझ ली उसका दूसरी जगह पे फिर उदाहरण देंगे। जैसे कि यहाँ पे हमने प्रूव कर लिया भाई धुएं से जहाँ जहाँ धुआं होता है वहाँ वहाँ आग हो सकती है, तो फिर आगे भी अगर हम कहीं पे धुआं देखें तो हम ये कहेंगे कि यहाँ आग हो सकती है। अब आगे है दोस्तों उपनय। उपनय के अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर जैसे उदाहरण में हम देखें यहाँ भी धुआं मौजूद है तो इसका मतलब क्या है, यहाँ भी आग हो सकती है। अगर हमें उसी तरह की कंडीशन कहीं और पे दिखाई दे तो वैसे ही सिचुएशन और वही रिजल्ट आ सकता है, इसका मतलब ये होता है। फिर है निगमन। निगमन का मतलब ये होता है दोस्तों, हाँ हम देखिए छोटी छोटी चीज़ें लेके चलते हैं, छोटी छोटी चीज़ें लेके चलते हैं और उसके बाद में जो रिजल्ट निकलता है, फाइनल डिसीजन जो निकलता है, उसे हम कहते हैं निगमन कहते हैं। तो यानी कि इससे हमें क्या सिद्ध हो गया, यह सिद्ध हो गया कि पर्वत के उस पार आग जल रही है। पहले हमने धुआं देखा, धुएं से फिर एक दो और लोगों को बताया और वो सभी लोग वहाँ जाके फिर देखने गए और वहाँ से हमें पता चल गया कि हाँ रियल में आग जल रही है। तो इससे क्या सिद्ध हो गया कि जहाँ धुआं होता है वहाँ पे आग होती है, ये हम कह सकते हैं। तो इसे हम निगमन कहेंगे। अब आगे आता है दोस्तों हमारे पास अनुमान के भेद। अनुमान के भेद क्या है? इसके अंदर मुख्य रूप से जैसे पूर्ववत, पूर्ववत एक दिया है, इसका क्या मतलब होता है? कारण से कार्य अनुमान, जैसे जैसे कि मेघ से भावी वृष्टि का, इसका मतलब क्या है दोस्तों? पूर्ववत यानी कि पहले से ही अंदाज़ा लगाना, कोई काम होने से पहले उसके बारे में अंदाज़ा लगाना कि क्या होने वाला है। जैसे कि मान के चलते हैं हमारे जब बारिश होती है, बारिश होने से पहले पूरे घने बादल छा जाते हैं, काले बादल छा जाते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं कि आज बारिश होने वाली है, तो उसे हम क्या कहते हैं? पूर्ववत, यानी कि पहले ही अनुमान लगाना उसके बारे में। शेषवत, अब देखिए शेषवत का मतलब क्या होता है? इसके अंदर ये होता है कि जैसे नाम से ही पता चल रहा है शेष, यानी कि बच, कुछ बचने के बाद जो हम अनुमान लगाए। जैसे कि मान के चलते हैं कि बहुत बारिश होने के बाद बिल्कुल साफ मौसम हो गया, धूप निकल गई, सब कुछ सही मौसम हो गया, तो फिर हम क्या रिजल्ट निकालेंगे? फिर लास्ट में ये निक-, रिजल्ट निकालेंगे भाई अब बारिश नहीं होगी। और कई बार हमने देखा हुआ होगा, आपने देखा होगा कि जब धूप होती है, बहुत धूप होती है, लेकिन उसके बावजूद भी बारिश हो जाती है, तो वो हमारा जो अनुमान है वो गलत अनुमान लग जाता है। लेकिन ज़्यादातर हम क्या करते हैं कि जैसे धूप वगैरह निकल गई तो लास्ट के अंदर रिजल्ट यही निकालते हैं भाई अब धूप निकल गई है तो इसका मतलब ये है बारिश नहीं होगी, तो ये होता है शेषवत। और उस अब आगे दोस्तों हमारे पास सामान्य तो दृष्ट। अब इसका मतलब क्या है, क्या होता है दोस्तों, ये जो शब्द है ना, ये सारे के सारे संस्कृत के शब्द से रिलेटेड शब्द है, तो थोड़ा समझने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ये लैंग्वेज भी आपको समझने में प्रॉब्लम हो सकती है, तो मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में बता रहा हूँ। सामान्य तो दृष्ट का मतलब क्या होता है, जैसे नाम से ही पता चल रहा है, जिसमें हम कंपेयर करें एक चीज़ का दूसरी से चीज़ के साथ कंपेयर करके हम बता दें कि ये होने वाला है, ठीक है। जैसे कि हम मान के चलते हैं कि हम, हम किसी बच्चे ने देख लिया भाई शाम के टाइम में जो सूरज है उस तरफ जा रहा है और जाके वो छिप गया, यानी कि सूर्यास्त हो गया, इवनिंग हो गई। तो अगले दिन जब बच्चा देखेगा कि हाँ सूरज वहाँ पे जा रहा है, दूसरी तरफ जा रहा है, पश्चिम की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब ये कि अब अंधेरा होने वाला है। यानी कि एक उसने कल जो सिचुएशन देखी उस सिचुएशन का फिर अगले दिन कंपेयर करें तो उसे हम क्या कहेंगे, सामान्य तो दृष्ट, यानी कि एक समान सिचुएशन का कंपेयर करना किसी दूसरी चीज़ के साथ, तो उसे हम कहेंगे सामान्य तो दृष्ट। और अब हम आगे देखते हैं दोस्तों व्याप्ति। देखिए व्याप्ति का मतलब क्या होता है, मैं इसके अंदर आपको बताऊं। व्याप्त और व्याप्ति दो तरह की चीज़ें यहाँ पे है। देखिए मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूँगा, आप चाहे तो यहाँ पे हिंदी में पढ़ सकते हैं, लेकिन ये हिंदी लैंग्वेज है, थोड़ी टफ हो सकती है, आपको ये भी समझ में ना आए। तो चलिए अब हम इसके बारे में बिल्कुल आसानी से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए व्याप्त का मतलब क्या होता है, जहाँ जहाँ धुआं रहता है वहाँ वहाँ आग रहती है। ये हमने एक रिजल्ट निकाला था ऊपर, निगमन जो निकाला था, धुएं और आग में जो संबंध है इसी को व्याप्ति कहते हैं। अब देखिए जो निगमन हमने निकाला था, निगमनात्मक जो तर्क हमने रिजल्ट जो निकाला था वो किससे संबंधित था, आग और धुएं से। अगर हमारे पास धुआं ना हो तो हम आग का मतलब नहीं निकाल सकते, और अगर आग ना हो तो फिर धुएं का कोई अर्थ नहीं निकलता। तो यहाँ धुएं में आग की व्याप्ति है। अब देखिए धुएं में क्या है, आग की व्याप्ति है, आग इंक्लूड है धुएं के अंदर, तो आग को हम क्या कहेंगे, व्याप्ति कहेंगे। अर्थात आग व्याप्त है और धुआं व्याप्ति है, यानी कि किसी चीज़ के अंदर दूसरी चीज़ का इंक्लूड होना और उससे कोई रिजल्ट निकला, व्याप्ति। व्याप्ति का मतलब मैं क्या बताऊं आपको, मैं थोड़ा-थोड़ा समझ पा रहा हूं लेकिन उसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा। व्याप्ति का मतलब ये होता है कि कुछ चीज़ इंक्लूड होना, व्याप्त होना उसके अंदर, ठीक है, तो इसे हम व्याप्ति कहते हैं। और अगर आपको फिर भी ये बात समझ में ना आए दोस्तों व्याप्ति क्या होती है, तो प्लीज़ आप एक बार ये पढ़ना, हिंदी में पढ़ना, और बिल्कुल भी समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखना, मैं आपको दोबारा समझाने की कोशिश करूँगा। आप हमसे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, नीचे स्क्रीन पे लिखा हुआ है, तो वहाँ पे भी आप हमसे सवाल जवाब कर सकते हैं, हम, हम आपको जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों अब हम बात करते हैं हेतात्वाभास की। देखिए इसके नाम से ही हमें पता चल रहा है, अगर इसके नाम को हम डिवाइड करें, तोड़े, संधि करें, तो देखिए हेतात्वाभास दो शब्दों से मिलकर बना है।
हेतु प्लस में आभास, ठीक है। हेतु का मतलब होता है किसी चीज़ का होना और आभास का मतलब है उसका ना होना। अब देखिए इसका मैं पूरा मतलब समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए काफ़ी बार हमारी ज़िंदगी में ऐसा होता है कि हमें लगता कि ये चीज़ ऐसी होगी और हमें पूरा विश्वास होता कि ये ऐसा ही होगा, ये काम होगा, ये चीज़ होगी, ये ऐसी ही होगी, लेकिन बाद में जाके हमें पता चलता है कि नहीं, ये ऐसी नहीं है, इसका रीज़न कुछ और है। और यही एग्जाम्पल हमारा उसी के ऊपर बैठ रहा है, जैसे कि मैंने बताया था कि एक पर्वत है, पर्वत के दूसरी तरफ धुआं उठ रहा है, तो हम ये सोच सकते हैं कि वहाँ पे आग लगी हुई हो और हम सभी मान के चले कि हाँ वहाँ तो आग है, पता नहीं क्या होगा, ये होगा वो होगा, बहुत सारी चीज़ें हम अपने मन के अंदर कर लेते हैं। लेकिन बाद में जाके पता चलता है वहाँ पे आग नहीं लगी हुई, वहाँ पे तो कुछ आर्टिफिशियल वर्क चल रहा है या कुछ और काम हो रहा है, इसलिए वहाँ पे ज़्यादा धुआं है, लेकिन वहाँ पे आग नहीं है। यानी कि हमने हेतु का मतलब यानी कि वहाँ पे हमने कुछ ऐसे चीज़ देखी जिनसे हमें ये लग रहा हो कि वहाँ पे आग है, यानी कि चीज़ के मतलब यानी कि वहाँ पे हमने धुआँ देखा, एक एविडेंस देखा कि धुआँ है तो उस वजह से आग हो सकती है। लेकिन फिर क्या हुआ, आभास हुआ, उस जो आग है वो आग नहीं है, उसका हमें आभास हो गया, उसकी कमी हमें नज़र आई, तो इसे हम कहेंगे हेतात्भास कहेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इनमें से जो क्वेश्चन आएंगे वो सिंपल बेसिक क्वेश्चन आने की संभावना है, क्योंकि ये जो है भारतीय दर्शन शास्त्र हमारा मेन सब्जेक्ट नहीं है, ये बेसिक है हमारे पेपर फर्स्ट के अंदर, तो क्वेश्चन भी बेसिक आने की संभावना है। इतना ज़्यादा डीपली इसमें से नहीं पूछा जाएगा, ये हम उम्मीद करते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
N T A U G C net यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों आज हम भारतीय दर्शन शास्त्र के अंदर प्रमाण, शब्द, उपमान और अर्थापत्ति इत्यादि में से काफ़ी क्वेश्चन करने वाले हैं। दोस्तों इसमें से जून 2019 में और दिसंबर 2019 में काफ़ी क्वेश्चन आए हैं और आज की इस वीडियो में हम वही क्वेश्चन देखने वाले हैं कि किस तरह से क्वेश्चन आए हैं और किस तरह से हमें उनको करना है। और दोस्तों पहले हमने एक वीडियो बना रखी है और उसके अंदर हमने आपको भारतीय दर्शन शास्त्र में बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी से जल्दी आप हमारी वो वीडियो देखिए, क्योंकि उसके बाद ही आप अच्छे तरीके से इस वीडियो को समझ पाएंगे।
और दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना, क्योंकि ये जो वीडियो है हमारे जून 2020 एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा channel Nimi G Net Pro subscribe नहीं किया तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। और दोस्तों इसके साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारी ऐप Nimi G Net download नहीं की है तो वो भी डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि उसके अंदर हम आपको बहुत कुछ दे रहे हैं पेपर फर्स्ट से रिलेटेड। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी आप हमारी ऐप को डाउनलोड कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं हमारे भारतीय दर्शन शास्त्र में से किस तरह के क्वेश्चन आए हैं आज तक और हमें उनको किस तरह से करना है। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हमने टॉपिक वाइज पीडीएफ बना रखी है, तो ये हमारी logical reasoning की पीडीएफ है। तो इसमें मुख्य रूप से जो हमारे भारतीय दर्शन शास्त्र में से जो क्वेश्चन आए उनको हम देखने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है ना, ये हमारा डिट्टो कॉपी रिपीट हुआ है। ये आप, मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये देखिए 21 जून 2019 इवनिंग शिफ्ट का पेपर है ये, और इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 27 देखिए। इसमें इन्होंने दिया है, नीचे दिए गए उदाहरण पर विचार कीजिए। इन्होंने एक उदाहरण दिया है, देव देवदत्त मोटा हो रहा है, वह दिन में खाना नहीं खाता। इसका मतलब ये कि देवदत्त है जो मोटा हो रहा है, लेकिन वो दिन में खाना नहीं खाता, इसलिए वह रात को खाना खाता होगा। अब देखिए इन्होंने एक बात कह दी और इसके बाद में खुद ये विचार कर रहे हैं, उसके ऊपर एक अनुमान लगा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें इन्होंने कहा है कि नीचे दिए गए विकल्पों की सहायता से उपयुक्त उदाहरण में निहित तर्क की पहचान कीजिए। इन्होंने कहा है कि इसमें कौन सा तर्क है, ये जो हमारा यहाँ पे उदाहरण है इसमें कौन सा तर्क है। अब देखिए इसे दोबारा से हम समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो क्वेश्चन है हमारा डिट्टो कॉपी रिपीट हुआ है दिसंबर 2019 में भी, तो ये हमारे लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए इसमें कहा है कि देवदत्त है वो दिन में खाना नहीं खाता, लेकिन फिर भी वो मोटा होता है। तो इससे हम अंदाज़ा क्या लगा सकते हैं, क्या अनुमान लगा सकते हैं कि वो रात को खाना खाता होगा अगर दिन में खाना नहीं खाता है तो। इसमें यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमने इसका अर्थ निकाला, इनकी इन्होंने जो उदाहरण दिया है, जो बात दी है, इनमें देखिए वह रात को खाना खाता होगा, तो हमने यहाँ पे इसका एक अर्थ निकाला है, एक अनुमान निकाला है। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, इसका अर्थापत्ति होगा। देखिए जो ये देखिए अर्थ कहाँ से निकला, इसको ध्यान से समझने की ज़रूरत है। वह दिन में खाना नहीं खाता, इसने यहाँ पे कहा है कि वह दिन में खाना नहीं खाता, तो इसका हम अर्थ ये निकाल रहे हैं कि वो रात को खाना खाता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा वो होगा अर्थापत्ति, यहाँ पे इसका आंसर आ जाएगा। और ये हमने नोट्स के अंदर भी करवाया हुआ है, आप ये देख सकते हैं। ये देखिए भारतीय दर्शन शास्त्र है और इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देखिए फाइव नंबर पे अर्थापति, यहाँ पे आप देख सकते हैं अर्थापति। अर्थापति के अंदर ये देखिए यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल दिया, देवदत्त दिन में कुछ भी नहीं खाता फिर भी वह खूब मोटा होता है। इस वाक्य में न खाना तथापि मोटा होना, खाना न खाने के बाद भी मोटा होना, इन दोनों कथनों में समन्वय की उत्पत्ति नहीं होती। अतः उत्पत्ति के लिए के लिए रात्रि में भोजन करता है, यानी कि यहाँ से हमें एक रिजल्ट निकल के आ रहा है कि वो दिन में खाना नहीं खाता तो रात को खाना खाता है। तो यहाँ पे हमने बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया हुआ है नोट्स के अंदर भी, तो आप ये नोट्स भी देख सकते हैं और सभी अच्छे तरीके से हमने समझाया हुआ है। तो यहाँ से हम इसका आंसर जो है दोस्त जो है दोस्तों अर्थापति निकाल लेंगे यहाँ से। तो इस तरह से दोस्तों हमें बिल्कुल आसानी से आंसर देना है। और यही क्वेश्चन चलिए मैं आपको अब दिखा देता हूँ कि 2020 के अंदर किस तरह से, सॉरी दिसंबर 2019 में किस तरह से ये रिपीट हुआ है वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा 4 दिसंबर 2019 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर आप यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 39 39 नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं। इसमें इन्होंने कहा है देवदत्त देवदत्त मोटा है, वह दिन में भोजन नहीं करता, अतः देवदत्त रात्रि में भोजन कर रहा है। तो यही बात है दोस्तों जो हमने पीछे बात की है, वही क्वेश्चन है ये। ये भारतीय तर्कशास्त्र में उपयुक्त उदाहरण किस प्रकार का मामला है, ये इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने बात की थी अर्थापति की बात की थी, ठीक है। तो वो उसका जो रिलेटेड है वो है दोस्तों नि, निहितार्थ। निहितार्थ का मतलब है दोस्तों इसकी बात के अंदर ही इसका अर्थ छुपा हुआ है, यानी कि अर्थापति यानी कि अर्थ निकलना किसी बात से और वो अर्थ उसी बात के अंदर छुपा हुआ होना। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ना थोड़े से कंफ्यूज कर सकते हैं हमें, थोड़ा सा समझने समझना पड़ेगा हमें इन क्वेश्चन को, थोड़ा कंफ्यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका आंसर जो है निहितार्थ, यानी कि इसी के अंदर इसका आंसर छुपा हुआ है, अर्थापति इसको हम कह सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमें क्वेश्चन का आंसर देना है। और जो क्वेश्चन, जो दोस्त ये कहते हैं कि क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, उनको मैं अभी और भी क्वेश्चन दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन रिपीट होते, डिट्टो कॉपी क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं। तो चलिए मैं आपको एक दो क्वेश्चन और दिखा देता हूँ जो बिल्कुल डिट्टो कॉपी रिपीट हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा 2 दिसंबर 2019 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है और इन्होंने इसमें कहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रमाण के संबंध में सविकल्प के बीच अंतर किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने ये बात कही है। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ मान सकता हूँ कि आपको हिंदी इंग्लिश में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही होगी, लेकिन दोस्तों जो अब ऑनलाइन एग्ज़ाम होने लग गए तो इसके अंदर हमें काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है इंग्लिश हिंदी में क्वेश्चन पेपर लेके आने की। तो दोस्तों हमें थोड़ा कन्विंस करना पड़ेगा अपने आप को हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के लिए, जो भी है हमें उसी में समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रमाण के संबंध में सवि सविकल्प के बीच अंतर किया जाता है। तो इसका आंसर है दोस्तों प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष के अंदर क्या होता है दोस्तों, बिल्कुल हमारे सामने होता है, हम फ़र्क देख सकते हैं क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। और यही क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ, अब आगे कब रिपीट हुआ है ये आप ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे 2 दिसंबर 2019 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है और यही क्वेश्चन देखिए। अभी ये देखिए दोस्तों 2 दिसंबर 2019 ये इवनिंग शिफ्ट का पेपर है दोस्तों, और ऊपर था हमारे पास मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर, ये है इवनिंग शिफ्ट का पेपर। और इसके अंदर ये देखिए क्वेश्चन नंबर 15 यहाँ पे आप देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रमाण के संबंध में सविकल्प के बीच अंतर किया जाता है। तो इसका आंसर भी क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं आंसर नंबर 2 यानी कि प्रत्यक्ष, प्रत्यक्षवाद। अब दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे ये आती है कि प्रत्यक्षवाद क्या होता है, अनुमान, अर्थापत्ति, ये सारी चीज़ क्या होती है। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो देखिए, दो वीडियो हमने डाल रखी है, वो बहुत अच्छे तरीके से हमने आपको समझाया हुआ है। और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह के क्वेश्चन हैं हमारे लिए जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये देखिए ये हमारा जून 2019 का पेपर है और इसके अंदर मैंने पहले ही मार्क किए हुए हैं जो क्वेश्चन हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। ये देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पे इन्होंने कहा है, ये क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित तर्क पर विचार कीजिए, ध्वनि अस्थायी है क्योंकि यह श्रव्य है। ये देखिए ये दोस्तों ये जो बात है इसकी बिल्कुल कंफ्यूज करने वाली है, ये कोई तर्क जो है इसका बिल्कुल सही नहीं बैठ रहा है। ये कह रहा कि ध्वनि अस्थायी है, कि ध्वनि जो है वो स्थायी नहीं है, अस्थायी है, ऐसे ही है, तो क्योंकि यह श्रव्य है, क्योंकि इसको हम सुन सकते हैं इसलिए ये अस्थायी है। तो इसका जो तर्क है ना दोस्तों, ये वे फिजूल का खर्च है, बिल्कुल बेकार इसका तर्क है। तो यहाँ पे इसका जो आंसर आएगा दोस्तों ये आएगा ऑप्शन नंबर ए, तुच्छ तर्क का हेतात्वाभास, यानी कि तुच्छ तर्क, तुच्छ तर्क यानी कि बेकार का तर्क। हेतात्वाभास, हेतात्वाभास का मतलब होता है कि हमें किसी चीज़ को देख के और किसी अन्य चीज़ का अंदाज़ा लगाना, उसका अनुमान लगाना, ठीक है, ये होता है हेतात्वाभास। और ये हमने हमारे नोट्स के अंदर भी बताया हुआ है आपको, ये जैसे अनुमान आ गया यहाँ पे और फिर प्रमाण आ गया या ये यहाँ पे, और हेतात्वाभास ये देखिए ये आ गया हेतात्वाभास। तो यहाँ पे हमने बहुत अच्छे तरीके से बताया हुआ है, आप ये देख सकते हैं। अगर किसी दोस्त को नोट्स चाहिए और बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करनी है किसी भी दोस्त को, तो आप हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। पेड कोर्स के अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करवाते हैं पेपर फर्स्ट की। तो किसी भी दोस्त को अगर हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो वो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर हमने नीचे दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह के क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और कौन से क्वेश्चन इम्पोर्टेंट हैं हमारे लिए। ये देखिए दोस्तों हम किस तरह से आंसर दे दे सकते हैं। ये देखिए ये 26 जून 2019 इवनिंग शिफ्ट का पेपर है और इसमें इन्होंने कहा है नीचे दिए गए उदाहरण पर विचार कीजिए। यहाँ पे इन्होंने एक उदाहरण दिया है, यह गवई यानी कि जो गवई है या गाय है, मेरी गाय जैसा है, ठीक है, गवैया, यह गवई मेरी गाय जैसा है, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कंपैरिजन किया है यहाँ पे, तो यहाँ पे बिल्कुल आसानी से हम इसका आंसर दे सकते हैं। आंसर नंबर ए यानी पे, यानी कि यहाँ पे इन्होंने इसका आंसर ए यानी कि तुलना यहाँ पे दिया हुआ है, तो बिल्कुल आसानी से हम आंसर दे सकते हैं। और यहाँ पे भी हमने इसके अंदर बताया हुआ है, आप देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखना पड़ेगा कहाँ पे है, तो सारी चीज़ें हमने करवाई हुई है। ये देखिए दोस्तों, ये रहा कंपैरिजन, ये रहा उपमान, ठीक है। तो इस तरीके से आपको आंसर देना है, बिल्कुल आसानी से आप दे सकते हैं। और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और किस तरह से हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। ये है आगे, ये हमने क्वेश्चन कर ही लिया। और ये देखिए ये 3 दिसंबर 2019 का पेपर है। ईश्वर के अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए भारतीय शास्त्रीय न्याय परंपरा द्वारा किस प्रमाण का प्रयोग किया जाता है। देखिए ईश्वर के अस्तित्व को सिद्ध करना है हमें, ठीक है, तो उसके लिए कौन सा तर्क उपयोग में लाया जाएगा वो हमें बताना है। तो यहाँ पे इन्होंने इसका आंसर दिया है फोर, यानी कि अनुमान। अब देखिए ईश्वर को हम बिल्कुल अपनी आंखों से नहीं देख सकते, उनको साइंटिफिक रूप से अच्छे तरीके से हम सिद्ध नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं, अनुमान लगाते हैं, मंदिरों में जाते हैं, वहाँ पे अपनी जो भावनाएं हैं उससे उनको फील करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें क्या आती है, ये अनुमान के अंदर आती है। तो ईश्वर के अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए हम अनुमान का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से इस तरह से आंसर दे सकते हैं। और देखिए इनमें एक और तरीका मैं बताऊं आंसर देने का, अगर आपको सभी का पता हो कि अर्थापत्ति क्यों यूज़ किया जाता है। अर्थापत्ति जैसे मैंने आपको अभी बताया, कोई बात है, बात से ही कुछ बात निकालना, किस, किसी आंसर तक जाना उस बात से ही, तो वो होता है अर्थापत्ति। उपमान मैंने बताया अभी, जैसे कंपैरिजन करना, एक चीज़ का दूसरे चीज़ के साथ कंपैरिजन करना। तीसरा दोस्तों प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष होता है जो बिल्कुल हमारी आंखों के सामने हो, जिसे हम छू सकते हो, देख सकते हो, सुन सकते हो, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से हमारे सामने हो तो उसे हम प्रत्यक्ष कहते हैं। और आगे दोस्तों अनुमान, यानी कि हम अनुमान लगा के किसी चीज़ के होने या ना होने का दावा करें, ठीक है, तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से आंसर दे सकते हैं। और आगे हम बात करें दोस्तों, आगे ये जैसे हमने देवदत्त वाला क्वेश्चन कर लिया, बिल्कुल आसानी से मैंने आपको बताया है। और एक और चीज़ दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये जो क्वेश्चन है हमारा आया था दिसंबर 2019 के अंदर, और ये हमारा 4 दिसंबर 2019 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 11, ये देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान में रख लेना, हो सकता है आगे भी रिपीट हो जाए। ये देखिए इन्होंने ये कहा है कि भारतीय तर्कशास्त्र है उसके अंदर जो विचार धारा है उनका अनुक्रम क्या है, उनके जो सीक्वेंस क्या है, सीक्वेंस इन्होंने पूछ ली। और जैसा आपको पता है कि पेपर फर्स्ट के अंदर सीक्वेंस के क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो ये हमारे लिए करना काफ़ी ज़रूरी है। यहाँ पे हम एक बार सीक्वेंस देख लेते हैं, सीक्वेंस क्या है। आंसर नंबर फोर यहाँ पे इन्होंने दिया है। सबसे पहले आएगा प्रतिज्ञा आएगा, फिर हेतु आएगा, फिर उदाहरण आएगा, फिर उपन्याय आएगा और फिर निगमन आएगा। अब दोस्तों बात यहाँ पे ये आती है कि प्रतिज्ञा क्या होती है, हेतु क्या होता है, उदाहरण क्या होता है, उपनय क्या होता है और निगमन क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको बार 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 एक ही बात कह रहा हूँ कि ये सभी चीज़ें हमने पहले की वीडियो में आपको बहुत अच्छे तरीके से बताई हुई है। तो किसी भी दोस्त ने अगर हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो देखिए, और इन नोट्स के अंदर भी हमने सारी चीज़ें अच्छे तरीके से बताई हुई है। ये देखिए जैसे अनुमान हो गया, और यहाँ पे ये देखिए प्रतिज्ञा हो गया, अभी हमने पढ़ा ना प्रतिज्ञा, तो प्रतिज्ञा हो गया, यहाँ पे व्याप्ति हो गया, हेतु हो गया, देखिए हेतु, उदाहरण, ये सारी चीज़ें हमने की है पहले की वीडियो में। तो किसी भी दोस्त ने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको बार बार यही कह कह रहा हूँ कि आप वो Videos देखिए अगर आपको जून 2020 के अंदर नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करना है तो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और अगर किसी भी दोस्त को कोई बात समझ में नहीं आई है तो आप हमें पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए, या आप हमें व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसके साथ साथ एक और जो क्वेश्चन है वो हम कर लेते हैं दोस्तों लास्ट के अंदर। ये देखिए 6 दिसंबर 2019 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है। इन्होंने यहाँ पे कहा है यदि वर्षा होगी तो सूखा समाप्त हो जाएगा। ये बात इसकी बिल्कुल सही है, सूखा समाप्त हो गया अतः वर्षा हुई। अब देखिए इन्होंने यहाँ पे दो चीज़ें दी है, ध्यान से समझना है हमें। यदि वर्षा होगी तो सूखा समाप्त हो जाएगा, ये इन्होंने एक बात कह दी, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं किसी अन्य क्षेत्र में क्या हुआ कि सूखा समाप्त हो गया, वहाँ पे सूखा नहीं रहा, तो इसका अर्थ क्या निकला कि वहाँ पे वर्षा हुई है, अतः वहाँ पे वर्षा हुई है। यानी कि पहली लाइन हमने ये समझी, पहली लाइन के द्वारा हमने दूसरी लाइन का अर्थ निकाला, ठीक है। तो इसे हम क्या कहेंगे, निगमनात्मक। निगमनात्मक में हम क्या करते हैं, किसी एक बात को लेते हैं और उसके द्वारा किसी अन्य बात का हम अर्थ निकालते हैं। एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे पर हम पहुंचते हैं, उसमें हम कहते हैं निगमनात्मक कहते हैं। तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा दोस्तों ए हो जाएगा, निगमनात्मक हेतात्भास इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना, हमें बताना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, और एक बार फिर से अगर आपने हमारी ऐप डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से जल्दी आप हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिए। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक Old Year क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।